ऐसे ही प्रश्न आपको दिखेंगे जो मैंने पॉइंट किया था। मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट है, मुझे लगा कि ये परीक्षा में आपको दिख सकते हैं, इसलिए पहले इन प्रश्न से आप लोग फोकस करिए। पहला प्रश्न आज के सेशन का आपके सामने स्क्रीन पर अपीयर हो चुका है। पेन कॉपी अगर हाथ में है, नहीं भी है, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप प्रत्येक प्रश्न को हल करिए, उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में देते जाइए। पहला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, आप देख रहे होंगे यक्स स्क्वायर, अगर आप ध्यान से देखिएगा, यक्स वर्ग डिवाइड बाई 1.6 का होल वर्ग है, अगर आप फोकस कर रहे हैं, इज इक्वल टू दस का वर्ग है बटा रूट में सोलह है। निश्चित तौर पर एक्स का मान पूछा जाता है ऐसे प्रश्नों में। हमारी ज़िम्मेदारी बड़ी आसानी से हम लोग इस प्रश्न को हल कर सकते हैं, कोई खास बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसको यक्स वर्ग लिखूंगा, आप देख रहे हैं सीधा सीधा यक्स वर्ग लिखेंगे। एक दशमलव छः अर्थात सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन होता है, तो टू पॉइंट फाइव सिक्स लिखा जाएगा, इसमें भी कोई दिक्कत की या डाउट की बात नहीं है। बराबर दस का वर्ग सौ होता है बटा आप यहाँ पर चार लिख सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। चार इससे डिवाइड होकर के पच्चीस हो जाएगा, अर्थात अगर सोचा गया तो यक्स वर्ग बराबर पच्चीस गुणे दो दशमलव पाँच छः होगा। अर्थात जब मैं आपसे कहूँ भैया यक्स निकाल दो, तो आप कहोगे सर इनका वर्गमूल कर दूँ पच्चीस का और दो दशमलव पाँच छः का। पच्चीस का वर्गमूल किसी भी हालत में सबको पता है पाँच है, दो दशमलव पाँच छः अभी अभी आपने देखा इसी का वर्ग होके आया था, अर्थात किसी भी हालत में वन पॉइंट सिक्स। अब वन पॉइंट सिक्स को अगर गुणा कर दीजिए तो अस्सी, एक अंक पे दशमलव लगा, एट पॉइंट जीरो, या हम सिंपली कह सकते हैं कि एट है इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन। बी प्रश्न आपका, बी ऑप्शन इस पहले प्रश्न का सही उत्तर होगा। आठ राइट सोल्यूशन पहले प्रश्न के लिए आप निश्चित तौर पर नोट कर लें, किसी भी प्रकार की दुविधा से बचें और ऐसे प्रश्नों को बहुत ही ईजिली कंफर्ट होकर के आराम से उत्तर दे सकते हैं, यही आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगला प्रश्न देखिए, अगर आप ऐसे प्रश्न भी परीक्षा में देखने की स्थिति में हंड्रेड परसेंट रहेंगे, अगर मिले तो आप निश्चित तौर पर करके आएँ, यही मेरी उम्मीद रहेगी आपसे और मेरा ये फोकस रहेगा। आप ध्यान से देखिए प्रश्न क्या है, टू पॉइंट फाइव टू और निश्चित तौर पे फाइव टू पी को बार लगा है, यह आवर्ती भिन्न को प्रदर्शित कर रहा है। अब फाइव टू का मतलब two point five two five two five two five two infinite तक गया है। कह रहा जब इसको भिन्न में लिखा जाए, भिन्न में लिखे और भिन्न को सरलतम समानित मतलब निम्नतम पदों में समानित किया जाए तो अंश तथा हर का योगफल आपको बताना है कि निश्चित तौर पे क्या हो जाएगा। आपको आइडिया है, आपको पता है प्रोसेस कैसे किया जाता है। ये पूर्णांक एज it is छोड़ दीजिए टू प्लस और इसको आप लिखेंगे बावन बटा निन्यानवे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ऐसा क्यों लिखा आप भी जानते हैं, जब भी जितने पदों के ऊपर बार लगा होता है दशमलव के बाद उतने पद को मतलब उस वैल्यू को एज it is उतारना होता है। डिवाइड बाई आपको क्या करना है, जितने पदों के ऊपर बार है उतनी बार नौ नीचे लिख दिया जाता है। मैंने जब इसको सोचा तो यह किसी से कट नहीं रहते परस्पर, अगर होते कटने की स्थिति होती तो मैं काटने की कोशिश भी करता और मैंने किया लेकिन कटा नहीं। मैंने इसको प्रॉपर भिन्न बनाने की सोचा कि मैंने इसको प्रॉपरली इसको भिन्न बना दिया जाए। अब आप करके देखिएगा कैसे किया जाएगा। निन्यानवे दूना एक सौ आठ होता है, एक सौ सॉरी अट्ठानवे होता है, आपको पता है, प्लस आप बावन करेंगे बटा आप निन्यानवे करेंगे, इसमें कोई डाउट की बात नहीं।
आठ दो दस, नौ पाँच चौदह, एक पंद्रह की पाँच हासिल एक और एक एक दो होगा। बटा आप निन्यानवे कर दीजिए, अंश और हर का जोड़ करिए, यही आपके लिए प्रश्न का हल है। नौ होगा, नौ पाँच चौदह होगा, दो एक तीन होगा, तीन सौ उनचास मेरी तरफ से राइट सोल्यूशन है, जो कि कहीं भी ऑप्शन में आपको दिख रहा है। आप भी तेजी के साथ कमेंट करते जाएं और कोशिश करें कि तेजी के साथ ऐसे प्रश्नों का हल उत्तर हमें दे करके आगे बढ़ते चले जाएं। तीन सौ उनचास राइट सोल्यूशन है, डी ऑप्शन इस प्रश्न के लिए निश्चित तौर पर आप नोट कर लीजिएगा। मुझे पूरी खुशी है और मुझे पूरा विश्वास है कि आप में से प्रत्येक को यह प्रश्न और इसका उत्तर जरूर समझ में आया होगा कि क्या करना था, कैसे करना था। उम्मीद मेरी यही है कि आप बेहतर करके आगे बढ़ रहे हैं। एक प्रश्न देखिए, मैंने एक सेशन में इस तरह का कंसीडर किया था, आपको याद होगा, और मैं आपको समझाना चाहता हूं इस प्रश्न को ध्यान से मन लगा के सुनिएगा। प्रश्न दिख भी सकता है एग्जाम में और प्रश्न यूनिक भी है, थोड़ा सा अलग है, डिफरेंट है। आपको अगर ऐसा दिखे तो आप करके आए, यही मेरी कोशिश रहेगी। इसने हमसे कहा 290 अंकों की कुल कितनी धनात्मक संख्याएं संभव हैं। अगर हम 290 अंक मतलब डिजिट, जैसे हम कहते हैं दो अंक की, तीन अंक की, चार अंक की, ऐसे मैंने कहा अगर 290 अंक की संख्याएं बनाऊं कितनी संख्या संभव है। मैंने एग्जाम्पल गाड़ियों के नंबर प्लेट से दिया था। मैं यहाँ पर किसी भी प्रकार के सभी पॉसिबल कॉम्बिनेशन की बात करता हूँ। जैसे मैं आपसे कहूँ कि तीन डिजिट का कोई नंबर बनाइए, तीन डिजिट का कोई नंबर बनाइए, तो आप कहोगे सर तीन डिजिट की शुरुआत जो होगी वो किसी भी नंबर की शुरुआत या एंड जो भी होगा उसके प्लेसेस पर वैल्यूज होंगी, वो जीरो से लेकर के नाइन तक के कोई भी टर्म होंगे, जीरो से लेकर नाइन। लेकिन मैं कहूँगा तीन डिजिट का नंबर तो आप पहले प्लेस पे जीरो नहीं रख सकते, नहीं रख सकते। क्यों? क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि जीरो रखने से यह दो डिजिट का हो जाएगा। तीन डिजिट का अगर आप नंबर बनाना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है पहले स्थान पे आपको जीरो से लेकर के नौ में जीरो को हटाकर एक से नौ, एक से लेकर नौ तक के किसी डिजिट को रखना पड़ेगा। अगर मैं आपसे भी कह रहा हूं यहाँ पर 290 अंकों की संख्या बनानी है तो हमें सबसे पहले उसका फर्स्ट प्लेस निर्धारित करना है कि पहला स्थान क्या होगा, पहला स्थान क्या होगा, देखिए ध्यान से, अंतिम लास्ट क्या होगा और बीच के जो स्थान है वो क्या होंगे। भाई 290 अंक की संख्या है, पहला स्थान और अंतिम स्थान अगर छोड़ दिया जाए तो आपको कंफर्म है, पता है कि यहाँ बीच में हमारे पास कितने पद बचेंगे, 288 बचे, क्योंकि 290 टोटल है, 290 अंकों की संख्या आप बनाने जा रहे हैं। ये पहला डिजिट है, ये अंतिम डिजिट है और बीच के 288 डिजिट है। आप सुनिए कैसे बना पाएंगे सब लोग, ये भी तो सोचिए। सोचने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि हमें अगर किसी भी अंकों की संख्या बनानी है तो हमें जीरो से लेकर नौ तक का उपयोग करना पड़ेगा। Zero one two three four five six seven eight nine. अगर देखा जाए तो टोटल आपके पास दस डिजिट होते हैं, केवल दस। इन्हीं दस की मदद से आप संख्याओं का निर्माण करते हैं, संख्याओं का डेवलपमेंट करते हैं, संख्याओं को क्रिएट करते हैं। इनमें भी अगर आप पहले स्थान की बात करेंगे, पहले स्थान पे अगर मैं पूछूं कि कौन किसको किसको रखा जा सकता है, तो आप कहोगे सर पहले स्थान पे जीरो को छोड़कर किसी को रख दीजिए। तो जीरो को छोड़कर अगर मैं सोचूं तो मेरे पास कुल मिला के नौ संभावनाएं होंगी। जीरो को छोड़ दीजिए तो कुल संभावनाएं कितनी हो गई, नौ, कंफर्म है।
अगर मैं आपसे लास्ट डिजिट की बात करूँ तो लास्ट डिजिट पर भी कंफर्म है कि आपको कुल मिला के, अब सोचो अच्छा यहाँ पे नौ संभावना है क्योंकि ज़ीरो का उपयोग करते ही यह दो सौ नवासी डिजिट की हो जाएगी। हम अंतिम प्लेस पर सभी दस का उपयोग कर सकते हैं, मतलब अंत में आप ज़ीरो भी रख सकते हैं। जैसे अगर आपको तीन डिजिट की संख्या बनाने को कहूँ मैं, तो पहले स्थान पे ज़ीरो नहीं रख सकते, लेकिन अंतिम पे रख सकते हैं, बीच में रख सकते हैं, कहीं और ज़ीरो रख सकते हैं, पहले स्थान पे नहीं रख सकते हैं, क्योंकि पहले स्थान पे रखते ही वह मान दो डिजिट का हो जाएगा, ये आपको कंफर्म हो गया होगा। क्लियर है? तो पहले स्थान पे नौ डिजिट रखे जा सकते हैं, अंतिम स्थान पे दस डिजिट रखे जा सकते हैं, बाकी जो दो सौ अट्ठासी स्थान है इन पर भी दस डिजिट ही रखे जा सकते हैं। अब दस डिजिट को अगर हम परस्पर मल्टीप्लाई करते चले जाएँ, परस्पर मल्टीप्लाई करते चले जाएँ तो दो सौ अट्ठासी बार करना पड़ेगा, अर्थात दस की पावर दो सौ अट्ठासी हो जाएगा, ये आपको आइडिया है। अब इन तीनों का अगर हम मल्टीप्लिकेशन कर दें तो हमको कंफर्म हो जाएगा कि हम 290 अंकों की कुल कितनी संख्या बना सकते हैं। ये समझ रहे हैं आप लोग? तो आप थोड़ा सा समझिए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलिए। तो हम चाहें तो इनका परस्पर मल्टीप्लिकेशन करें, या मैं सीधा सीधा इसको लिखूं नौ गुणे दस की पावर दो सौ अट्ठासी है और या दस की पावर एक है, तो दो की पावर दो सौ क्या हो जाएगा, नवासी हो जाएगा अगर हम परस्पर गुणा कर देते हैं। मतलब 290 अंकों की हम नौ गुणे दस की पावर दो सौ नवासी संख्याएँ प्राप्त कर सकते हैं। यह कंफर्म है, यही प्रोसेस है और यही इस प्रश्न का उत्तर है। एक बार क्लियर कर लीजिए कैसे बनता है, किस तरह से इस टाइप के प्रश्नों को कंफर्म किया जाता है, कवर किया जाता है। आशा करता हूँ आपको समझ में बातें आई होंगी। ऐसे ही गाड़ियों के नंबर प्लेट निर्धारित किए जाते हैं। जैसे कि अगर हम कहते हैं गाड़ी का नंबर प्लेट कैसे बनता है, तो उसके बनाने की भी स्थिति यही होती है कि शुरुआत में हम अल्फ़ाबेट रखते हैं। जैसे हम इलाहाबाद रहते हैं तो इलाहाबाद में यूपी सेवेंटी, तो सेवेंटी तक तो कन्फर्म है। उसके बाद देखिए आपके गाड़ियों में D N, D L, E L, E F इस तरह के डिजिट्स होते हैं, तो अल्फ़ाबेट का उपयोग किया जाता है जो कि छब्बीस होते हैं। चार डिजिट से फॉलोड होता है, चार डिजिट मतलब जीरो से लेकर नौ तक का उपयोग किया जाता है। अब हम अंकों की जब बात करते हैं तो कन्फर्म है अंक हमारे पास निश्चित होते हैं और अंकों का उपयोग डिजिट के हिसाब से शुरुआत में जीरो नहीं रखा जाता है। आपने कभी पढ़ा होगा छोटे अंक बड़े अंक का निर्धारण। आशा करता हूँ समझ में सबको आया हो गया, क्लियर हुआ होगा। पहले स्थान पर नौ अंकों का उपयोग किया जा सकता है, अंतिम पर दस का और बीच में सभी जगहों पर दस स्थान का उपयोग कर सकते हैं। तो हमारे पास बीच में अगर हम पहला डिजिट दूसरा डिजिट छोड़ दें तो दो सौ अट्ठासी डिजिट बनेगा, दस की पावर दो सौ अट्ठासी हुआ, नौ गुणे इतना गुणे इतना कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। एवरेज, एवरेज का प्रश्न एक निश्चित तौर पे, और कुछ हम दो तीन प्रश्न रखे हैं पूरा का पूरा, तो मैं आपको बताऊँ कि एवरेज के इस टाइप के प्रश्न पर भी ध्यान दीजिए कैसे हम लोग कर सकते हैं। एक फैक्ट्री में पंद्रह मजदूरों का औसत मासिक वेतन रुपए दो सौ पचासी है। एक फैक्ट्री है जिसमें पंद्रह मजदूर है टोटल, उनका मासिक वेतन दो सौ पचासी निर्धारित है। यदि प्रबंधक का वेतन, जो उनका जो मैनेजर है उनका वेतन भी शामिल कर दिया जाए तो यह वेतन तीन सौ पचपन अर्थात बढ़ जाता है। प्रबंधक का वेतन जो इंक्लूडेड है, प्रबंधक मैनेजर साहब, उनका हमें वेतन निर्धारित बताना है कि उनके वेतन का मान क्या है, अमाउंट क्या है। कंफर्म है, आप समझिए। मैंने कहा कि हमारे पास सबसे पहले मैं लिखता हूँ संख्या, फिर मैं लिखता हूँ औसत। कुछ बातें आप निश्चित तौर पे समझ लीजिएगा कैसे किया जाएगा। मैंने जैसे आपसे कहा कि पहले पंद्रह मजदूर थे, उनका मासिक वेतन दो सौ पचासी रुपये था। आप ऐसे प्रश्नों को हमेशा इसी टाइप से इसी कड़ी का उपयोग करके करते रहिएगा।
एक व्यक्ति, एक मैनेजर जी को इन्वॉल्व किया गया तो मतलब यह संख्या हो जाएगी सोलह। ये पंद्रह मजदूर थे जिनका मासिक वेतन आपको औसत के तौर पे दिया हुआ था। मैनेजर जी को इन्वॉल्व किया तो यह वेतन आपका 355 हो गया, मतलब औसत 355 हो गया। अर्थात जो इंक्रीज हुआ, वृद्धि जो हुई, वो कितने की हुई? पंद्रह से आठ सत्तर की, सत्तर की वृद्धि हुई। मतलब ऐसे भी प्रश्न बनाया जा सकता था कि पंद्रह मजदूरों का मासिक वेतन तीन सौ कितना था, दो सौ पचासी था। मैनेजर को भी शामिल करने से औसत में सत्तर की वृद्धि हो जाती है। मैनेजर साहब का वेतन बता दो क्या था। बहुत कंफर्म है, बहुत ईजी है। मैंने इस टाइप से हमेशा आपको बताया कि यहाँ पर एक चीज़ हो रही, एक व्यक्ति को शामिल किया जा रहा है और शामिल करते ही औसत में वृद्धि हो रही है। आपको इस समय दो तरह से प्रश्न को हल करने की स्थिति आपके सामने आती है। अगर आप पुराना औसत लेंगे तो आपको नई संख्या के पास आना पड़ेगा और इस नई संख्या में इसको परस्पर गुणा करना पड़ेगा, जो वैल्यू है, जो वृद्धि है, इसको अप्लाई करेंगे। सोलह सत्ते एक सौ बारह होता है, ग्यारह सौ बीस हो गया, ग्यारह सौ बीस को इसमें जोड़ दीजिए, जोड़िए कितना हो जाएगा, पाँच हुआ, आठ दो दस, दो एक तीन, एक चार हो जाएगा, एक चौदह सौ पाँच रुपये, जो कि यहाँ पर देखो सी में ही अवेलेबल है। आप ऐसे भी कर सकते थे कि आप कहते कि हम ये पुराना नहीं, हम ये नया औसत लेंगे तो हम इनके पास जाते, नया औसत लेते तो हम इनके पास जाते और इनके पास जब जाते तो यही सेम टू सेम वृद्धि पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक हज़ार पचास होता, इसको इसके साथ ऐड कर देते तब भी आप देखिए वैल्यू वही आ जाती, चौदह सौ पाँच आ जाती। तो राइट सोल्यूशन सी ऑप्शन है, चौदह सौ पाँच आप करेक्ट उत्तर नोट कर सकते हैं इस प्रश्न के लिए, जो कि आपको सी ऑप्शन में दिया था। चौथा प्रश्न आपका डन है, क्लियर है। आशा करता हूं प्रत्येक लोगों को यह प्रश्न क्लियर समझ में आ गया होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ चलिए, बहुत समय नहीं लूंगा, सेलेक्टेड लूंगा और वही प्रश्न लूंगा जो आपके लिए उपयोगी होगा। एक कन्फर्म मान के चलिए, मेरी बात को विश्वास करिए। पांचवा प्रश्न आपके सामने है, प्रत्येक दिन जन्म लेने वालों लोगों की संख्या समान मान लीजिए, मतलब हर दिन समान संख्या में लोग पैदा होते हैं। यहाँ पर इसको कंसेप्ट में, कंडीशन में रखा गया है। जनसंख्या का प्रतिशत पता लगाएं जिनका जन्मदिन अधिवर्ष लीप वर्ष में फरवरी के अंतिम दिन आता है, मतलब आपको इस पे कंफर्म करना है। अधिवर्ष अर्थात लीप ईयर का मतलब आप जानते हैं लीप ईयर क्या होता है, जिसमें फरवरी कितने की होती है, उनतीस की होती है। उसमें टोटल डेज कितने होते हैं, दिनों की संख्या तीन सौ छाछठ हो जाती है। ऐसे जनरली तीन सौ पैंसठ दिन का साल होता है ऑर्डिनरी ईयर में, लेकिन लीप ईयर में तीन सौ छाछठ दिन हो जाते हैं, ये आपको कंफर्म है। हमने कहा प्रत्येक दिन समान संख्या में लोग पैदा होते हैं, जैसे कुछ भी आप मान लो, एन मान लो, यक्स मान लो, ए मान लो, बी मान लो, एक मान लो, दो मान लो, कुछ भी कह दो। मैंने कहा कि प्रत्येक दिन एक ही संख्या में लोग पैदा होते हैं। अगर एक ही संख्या में पैदा होते हैं, मान लो एन कर दें, ठीक है, यक्स कर दें, ए कर दें, जो भी मर्जी आप कर दो, प्रतिशत करना है गुणे सौ कर दो बटा, अगर प्रत्येक दिन समान संख्या में लोग पैदा होते हैं तो तीन सौ छाछठ गुणे एन करना पड़ेगा। अब आप इसको क्या करो, खत्म कर दो और सौ बटा आप कितना कर दो, तीन सौ छाछठ कर दीजिए। आप डिवाइड करेंगे point two seven three two something करके प्रतिशत में आएगा, जो कि डी ऑप्शन में आपको दिया हुआ है। मैंने कहा प्रत्येक दिन समान संख्या में आप मान लीजिए, प्रत्येक दिन समान संख्या में लोगों के पैदा होने को मान लीजिए, तो इसने कहा कि अगर जो मतलब हमको प्रतिशत किसका निकालना है भी ध्यान दीजिएगा, प्रतिशत पता लगाए जिनका जन्मदिन अधिवर्ष में फरवरी के अंतिम दिन आता है। तो फरवरी के अंतिम दिन अगर मान लो जितने दिन, जैसे मान लो पहले दिन जो पैदा हुए वही दूसरे दिन भी, वही तीसरे दिन भी, इस पूरे प्रश्न के हिसाब से यही कहा गया है कि प्रतिदिन समान संख्या में लोग पैदा होते हैं। तो यन अगर पहले दिन पैदा हुए तो यन ही प्रतिदिन पैदा होंगे। तो यन गुणे हम सौ कर दे बटा तीन सौ छाछठ गुणे यन कर दे, यन यन से कटा पॉइंट टू सेवन, आप समझ रहे हैं थ्री टू प्रतिशत इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन है, जो कि एकदम निश्चित तौर पे आप नोट कर लीजिए, करेक्ट हल है आपके इस प्रश्न का। आशा करता हूँ ये भी समझ में सबको आया होगा। कंफर्म करते जाइएगा और कंफर्म करके आप बताते चलिएगा कि कैसे प्रश्न है, क्या आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, आपका मोटिवेशन कैसे बन पा रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है अपने आप को फिक्स करने का, अपने आप को पॉइंट करने का। ऐसे प्रश्न दिखे हैं और दिखेंगे, मान के चलिएगा। अगला प्रश्न निर्देश छह से लेकर दस तक, अर्थात आपको एक लाइन डायग्राम दिया गया है। इसमें दो चीजें बताई गई, एक कंपनियाँ दिखाई गई हैं, कंपनियों में यूनिट लाख टन में दिखाया गया। इस पूरे ग्राफ को अगर इसके निर्देश को मैं पढ़ूं तो क्या क्या चीजें हैं समझिए। इस ग्राफ में विभिन्न कंपनियों की मांग और उनके उत्पादन को दर्शाया गया, दो चीजें, मांग को दिखाया गया है और उत्पादन को दिखाया गया है, ठीक है। ग्राफ का अध्ययन करें और प्रश्नों का उत्तर दें। जो ग्राफ यहाँ पे फाइनली दिया गया उसका पूरा प्रॉपर प्लानिंग कर लीजिए, समझ लीजिए, और समझ करके जो भी समझ में आया उसके आधार पे जितने भी पाँच प्रश्न पूछे जाएँगे उसका उत्तर देना आपकी महती ज़िम्मेदारी है। आइए एक एक प्रश्न को ध्यान से देखा जाए। पहला प्रश्न आपके सामने बोर्ड पर आ चुका है, क्या है ध्यान से देखिए। कंपनी बी की मांग, हम कंपनी बी पर चलते हैं, मांग की बात करते हैं जो ग्रीन कलर से दर्शाया गया, देखिए मांग है इकतीस सौ पचास, मांग इकतीस सौ पचास है। कंपनी एफ के उत्पादन का, एफ के पास चलते हैं, उत्पादन ए है पैंतालीस सौ का कितना प्रतिशत है। इसने कहा कंपनी बी की मांग कंपनी एफ के उत्पादन का कितना परसेंट है, प्लीज सभी लोग जो कैलकुलेट कर सकें, कहीं रफ पर तुरंत बता दें। इकतीस सौ पचास है गुणे सौ कर दें बटा चार हजार पाँच सौ कर दें, भैया दो शून्य देखिए ऐसे ही खत्म हो गया। अब आप काट सकते हैं पाँच नौ पैंतालीस, पाँच छंगे तीस, पाँच तिया पंद्रह, शून्य नौ सौ तिरसठ। मेरे हिसाब से सत्तर परसेंट आ रहा है जो डी ऑप्शन में अवेलेबल है। आप भी मुझे लग रहा है सहमत होंगे मेरी बात से। सत्तर परसेंट राइट सोल्यूशन है। इसने कहा था कंपनी बी की मांग जो कि इकतीस सौ पचास है, अगर आप इस मांग को नोटिस कर रहे हैं तो कंपनी एफ के उत्पादन का कितना प्रतिशत है, तो आपने देखा सत्तर percent right solution D option में जो दिया गया था वो इसका बनकर आ रहा है छठे प्रश्न का करेक्ट हल आपके सामने। मैं बढ़ता हूं, इसी का सातवां दिखाता हूं आप लोगों को, प्लीज फोकस करिएगा। क्या प्रश्न है ध्यान से देखिएगा सभी लोग। इसने हमसे बोला उत्पादन से अधिक मांग, पूरी बात को ध्यान सुनिएगा और पॉइंट करके चलिएगा। उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियाँ और मांग से अधिक उत्पादन वाली कंपनियाँ, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि उत्पादन से अधिक मांग।
मांग ग्रेटर देन उत्पादन है, हाँ उत्पादन है, और यहाँ पर हो जाएगा उत्पादन ग्रेटर देन मांग। दो बातें हैं यहाँ पर। तो हम अगर टोटल समझ रहे हैं छह कंपनियाँ हैं, एक दो तीन चार पाँच और छह, तो मैं एक काम अगर कर लूँगा दूसरा ऑटोमेटिकली निश्चित हो जाएगा। अगर मैं मांग देखूँ जहाँ जहाँ ज्यादा है, क्योंकि पहले को ही हमें पहला भाग लेना हो, उत्पादन से अधिक मांग, मतलब मेरा मांग ज्यादा हो उत्पादन कम हो, यही होना ही चाहिए। लेकिन ऐसा भी नहीं होना चाहिए हमेशा। आप ध्यान से देखिएगा, हमारा इसने कहा कि मांग ज्यादा हो, मांग मतलब ग्रीन कलर वाला ज्यादा हो, जैसे यहाँ ज्यादा है, ठीक है, फिर इसके बाद देख यहाँ ज्यादा है, बस दो जगह ऐसा है जहाँ मांग ग्रेटर देन उत्पादन है। मांग ग्रेटर देन उत्पादन कहाँ पे है? दो जगहों पर है। तो निश्चित तौर पर उत्पादन मांग से चार जगहों पर कम हो, बड़ा, बड़ा होगा। मतलब आप दो उल्टा समझिएगा, टोटल अगर छह है, जिसमें पहली स्थिति लिखा है उत्पादन से अधिक मांग वाली कंपनियाँ, उसकी संख्या अगर हमने काउंट करी तो दो आ रहा है, तो कंफर्म है कि उत्पादन मांग से ज्यादा होगा, वो चार जगह पे होगा। अब मैं इसका अगर रेशियो बना दूं, दो एक के दो, दो दूना चार, तो एक अनुपात दो होगा। बिना किसी डाउट के आप बता सकते हैं, बिना किसी डाउट के, बिना किसी कंफ्यूजन के इस प्रश्न का उत्तर आप निश्चित तौर पे दे सकते हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि आप दे पाएँगे, इसमें किसी को समस्या मेरी तरफ से तो नहीं होनी चाहिए। अगर आप थोड़ा बहुत समझदारी दिखा रहे हैं तो कोई समस्या की बात बहुत ज़्यादा नहीं है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिएगा इसी में। अब अगला देखिएगा, आपके सामने बोर्ड पर अपीयर हो चुका है। आठवां नंबर, कंपनी ए का उत्पादन, मैं चलूंगा कंपनी ए के पास। उत्पादन देखो भाई 1450 है। उत्पादन मतलब रेड कलर का सर्कल जो ओवल टाइप का बना है। कंपनी सी की मांग का, कंपनी सी पे चलता हूं और मांग मतलब है ग्रीन कलर 2600 का लगभग कितने प्रतिशत है, मतलब ये भी प्रश्न आप देखेंगे तो लगभग में उत्तर बोला है। इसने कहा जो कंपनी ए का उत्पादन है कंपनी सी की मांग का लगभग कितने परसेंट है, आप लोग बताएँ। तो लिखूँगा 1450 गुणे सौ बटा आप लिख दीजिए 2600। ये दो शून्य खत्म हो चुके हैं, दो तेरह बार छब्बीस होता है, दो सते चौदह होता है, दो दूना चार, दो पंचे दस, तेरह चौके बावन, तेरह पचे पैंसठ, पाँच में एक ही डेटा मैच कर रहा है पचपन परसेंट। पाँच में अगर आप आगे बढ़ना चाहते तो आप कंटिन्यू कर दीजिए। अगर ऑप्शन के हिसाब से चलेंगे तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं कितना हो गया, पचपन परसेंट राइट सोल्यूशन है। यहाँ पर कंफर्म आंसर आपके सामने है जो कि है पचपन प्रतिशत राइट सोल्यूशन है। हाँ, ज्ञान प्रकाश ने देखिए इसमें कहा था कि सर पिछले प्रश्न में बराबर भी हो सकता था निश्चित तौर पे, लेकिन हमने देखा कहीं पर भी सिमिलरिटी नजर नहीं आई थी, इसलिए हमने उसको देख लिया। कुछ चीजें फिगर से हो जाती बिना कैलकुलेट करे ही। अगर आप पिछले प्रश्न की बात किसी ने कहा कि सर कहीं ऐसा भी हो सकता था कि दोनों बराबर हो जाती तो बिल्कुल नहीं लिया जाता ये निश्चित तौर पे, लेकिन कहीं पे कोलिजन नहीं है, एक दूसरे के साथ मैचअप नहीं है, इसलिए पहले से निश्चित था और हम उसी हिसाब से आगे बढ़े थे। क्लियर हो गया? आपने देखा कि यहाँ पर उत्तर कितना आ रहा है पचपन परसेंट, और मैंने अप्रोक्सीमेटेड कैलकुलेशन जो किया उसमें हमने ऑप्शन का भी सहारा ले लिया और अंततः मैंने निश्चित कर दिया कि उत्तर हमारा पचपन परसेंट है। कंफर्म आंसर आपके सामने।
अगले प्रश्न पर मैं पहुँच चुका हूँ। अगला प्रश्न आपके सामने बोर्ड पर अपीयर्ड है, ध्यान से देखिएगा। कंपनियों की औसत मांग और उनके औसत उत्पादन लाख टन के बीच कितने का अंतर है? औसत मांग और औसत उत्पादन का अंतर हम लोग को बताना है, कितने का लाख टन में अंतर है। तो यहाँ पर दो चीजें होती हैं कि एक बार पहले औसत मांग निकाल दो, एक बार औसत उत्पादन निकाल दो। बट आप जानते हैं कि अगर हमारे पास संख्या बराबर होती है तो हम डायरेक्टली दोनों का योग निकाल दें। जैसे मैं अगर सबसे पहले उत्पादन का योग निकाल दूं, किसी का भी निकाल दो, कोई दिक्कत की बात नहीं, किसी को भी निकाल दीजिए। उत्पादन का मैं योग निकाल दूं, फिर मैं मांग का योग निकाल दूं, मांग का योग निकाल दूँगा, दोनों का डिफरेंस करके फिर औसत निकाल दूं। दो काम हो सकते हैं, पहले औसत निकाल के डिफरेंस कर लो या पहले अंतर निकाल के औसत कर दो, दोनों में एक ही चीज उत्तर आएगा, कभी उसमें फंसने वाली बात नहीं आएगी। मैं कहता हूं कि आप लोग जोड़िए, जोड़ने की कोशिश करिए। चौदह सौ पचास, तैंतीस सौ साठ, इकतीस सौ, बयालीस सौ, सैंतीस सौ, चार हजार पाँच सौ। मैंने हमेशा कोशिश करी कि आप ऐसे जोड़ने की प्रक्रिया में रहिए जैसे मैं जोड़ता हूँ। एक हज़ार, तीन चार हज़ार, चार तीन सात है, सात चार ग्यारह है, ग्यारह तीन चौदह, पाँच चौदह चार अठारह है। मैं लिखूंगा अठारह हज़ार। मेरी प्लानिंग ऐसे ही रहती है, बाकी आप अपनी मर्जी से भी जोड़ सकते हैं, अपनी इच्छा से जोड़ सकते हैं। हमारा कंफर्ट जोन जहाँ है उस पर फोकस करना चाहिए। चार सौ, ठीक है, चार सौ, तीन सात सौ, सात एक आठ, आठ दो दस, दस सात सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, मैंने लिखा बाईस सौ। फिर देखिए कुछ और डिजिट है, जैसे पचास, मैं लिखूँ पचास, साठ एक सौ दस, एक सौ दस, मैं सिंपली लिखूंगा एक सौ दस। अब शून्य एक दो एक तीन हो गया, आठ दो दस हो गया, बीस हजार तीन सौ दस है हमारा उत्पादन, बीस हजार तीन सौ दस उत्पादन है। और फिर से जो है हम लोग यहाँ पर बात किसकी करते हैं, मांग की करते हैं। मांग की तरफ चलते हैं भाई, इनको भी जोड़ा जाए कि ये कितने जुड़ करके हो रहे हैं। जैसे इक्कीस सौ है, इकतीस सौ पचास है, छब्बीस सौ है, पाँच हजार है, अट्ठाईस सौ है, तैंतीस सौ। मैं कैसे जोड़ूंगा, दो हजार, देखते जाइएगा, तीन पाँच, पाँच दो सात, सात पाँच बारह, बारह दो चौदह, चौदह तीन सत्रह, मैं लिखूंगा सत्रह हजार। फिर ध्यान से देखिएगा, सौ है, सौ एक दो सौ, दो सौ छः आठ सौ, आठ सौ आठ सोलह सौ, सोलह तीन उन्नीस सौ, उन्नीस सौ लिख दिया। फिर देख लीजिए कहीं काउंटिंग में यहाँ पर फंस नहीं रहा है, पचास है, पचास है, केवल पचास। मैं यहाँ पर जोड़ दिया इसको, शून्य हुआ, पाँच हुआ, नौ हुआ, सात एक आठ, अठारह हजार नौ सौ। भैया इन दोनों का अंतर कर लीजिए तुरंत का तुरंत। तो बीस तीन सौ दस में अगर हम अट्ठारह नौ सौ पचास को घटाते हैं, शून्य हुआ, ग्यारह से पाँच छः हुआ, ठीक है, बारह से नौ तीन हुआ, बारह से नौ तीन हुआ, और इसके बाद आपका हो जाएगा एक, तेरह सौ साठ। अब तेरह सौ साठ डिवाइडेड बाई छः कर दीजिए, क्योंकि हमें औसत भी करना है। तो अगर आप डिवाइड करेंगे तो छः दूना बारह, फिर छः दूना बारह, छः सत्ते बयालीस, छः छः का छत्तीस दशमलव छः छः समथिंग करके आ रहा है। दो सौ सत्ताईस को हम राइट सोल्यूशन मान लेंगे, approximated answer two two seven हो जाएगा करेक्ट है। और मैंने जोड़ा भी तो सही है, मेरे ख्याल से मैंने सही जोड़ा है और आप लोग भी फील कर रहे होंगे गलत नहीं जोड़ा गया है।
मैं यहाँ पर चाहता तो मैं ऑलरेडी रिटर्न डिजिट है मेरे पास, मैंने जोड़ के रखा है, ऐसा नहीं कि मैं नहीं जोड़ा हूँ, मैंने काम किया है, लेकिन मैं उसको लिखना नहीं चाहता था कि तुरंत देख लो और बता दो, ऐसा नहीं। मैं आपके सामने वो प्रयास करना चाहता था जिससे आप उसको देखें और एग्जाम में भी इसी तरह से अपने आप को मैच कराएं, अपने को कॉन्फिडेंस में लाएं, जिससे कि आपको भी आइडिया हो कि नहीं सर हम सही कर रहे हैं और हमसे कोई गलती नहीं हो रही है। और ये प्रयास आपका होना चाहिए प्रत्येक का। आशा करता हूँ अभी कंफर्म हो गया, दो सत्ताईस राइट सोल्यूशन आ रहा है। ये सब इंपॉर्टेंट डिजिट्स हैं, इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, प्रत्येक लोग फोकस कर लीजिए, ये सब आपके काम आएंगे। अगला प्रश्न देखिए, दसवां नंबर आपके सामने बोर्ड पर आ चुका है। समय ज़्यादा नहीं लूंगा, बहुत ईमानदारी से वही करूंगा जो आपके हित में होगा, जो आपके काम आएगा। कंपनी बी तथा सी की मांग, मैं बी के पास चलता हूं, सी के पास चलता हूं, या मांग की बात करता हूं, ग्रीन कलर। ये देखिए दोनों मांग है, ये दोनों इनकी मांग है कंपनी बी और सी की। मैंने पहले से जो नोटिस कर दिया, शून्य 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 पाँच एक सात तीन दो, सत्तावन सौ पचास आया। कंपनी बी और सी की मांग हमारी कितनी हो गई है, सत्तावन सौ पचास, मैंने लिख दिया यहाँ पे स्पष्ट तौर पे। आगे पॉइंट कर लीजिए जो इसने कहा, डी तथा ई के उत्पादन की बात कर रहा है। मैं डी में हूं और ई में हूं, इनके उत्पादन अर्थात उत्पादन देखो ये है बयालीस सौ और ये है सैंतीस सौ, तो शून्य शून्य सात दो नौ चार तीन सात, seven ninety double zero, seven nine double zero. दोनों में रेशियो कर दीजिए, दोनों का डिफरेंस देखिए काटिए, ये हमारे पास स्थिति है। एक बार और देख लीजिए, मुझे लग रहा है कि यहाँ पर, आ, यहाँ पर कितना हो रहा है, एक बार चेक कर लीजिए। जैसे हम लोग अगर चेक कर रहे हैं तो उत्तर कितना आ रहा है यहाँ पे, जुड़ कर इसको जोड़िए, देखिए इसका क्या बोल रहा था, मांग, बी और सी की मांग, तो मांग यही है, शून्य लिखा और पाँच लिखा, करेक्ट है, एक सात लिखा, I hope सही है। हम्म, ओके। अब अगर थोड़ा सा काटने की स्थिति में जाए तो पाँच से कटेगा, जैसे अगर आप पाँच से काटिए तो पाँच एक के पाँच, पाँच एक के पाँच, पाँच एक के पाँच, पाँच पच्चीस पच्चीस, इधर देखिए पाँच एक के पाँच, दो नौ, पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच अट्ठे चालीस, एक सौ अट्ठावन है नहीं कोई ऑप्शन में, देखिए कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, तो डी ऑप्शन हम लगाएंगे राइट सोल्यूशन। किसी से भी मैच नहीं कर रहा है। हम लोग यहाँ पर सही जोड़ करें, सही प्रक्रिया करें और सबसे बड़ी चीज देख करके समझ करके सही टर्म का उपयोग करें, यही हमारी जिम्मेदारी है। और ऐसा नहीं कि ग्राफ कोई कभी आपको गलत करा सकता है, ग्राफ गलत होगा तो केवल आपसे होगा, मतलब खुद की सोच से होगा। ग्राफ इसलिए नहीं गलत होगा कि हमें आ रही नहीं न्यूमेरिकल, हमें जो है गणित नहीं आ रही, हमें क्वेश्चन नहीं आ रहा है, नहीं, ग्राफ का क्वेश्चन आपको आता रहेगा। ग्राफ अपनी केवल आप समझदारी से ही सही कर सकते हैं, आप अपनी जो है कंसंट्रेशन से ही उसको सही कर सकते हैं। अगर आप सोचेंगे कि हम जो है ग्राफ के लिए अतिरिक्त हमें किसी प्रकार का इफर्ट, तो अतिरिक्त इफर्ट यही है कि आपकी सिंसियरिटी बनी रहनी चाहिए, आपका कंसंट्रेशन ब्रेक नहीं होना चाहिए, तभी आप ग्राफ के प्रश्नों को अच्छा कर पाएंगे और सही कर पाएंगे। तो दसवां प्रश्न आपके सामने है और आपने नोटिस कर लिया जिसका उत्तर डी ऑप्शन आ रहा है, किसी का भी गलत नहीं है और आप सबने स्पष्ट तौर पे हमें बता भी दिया। एक बहुत बढ़िया प्रश्न है, अगर आप नोटिस करिए परसेंटेज के उपयोग में देखा जाए तो ग्यारह नंबर। आइए, बहुत समय नहीं लिया जाएगा, बहुत आराम से करते जाइए, वो फोकस करते जाइए। किसी परिवार के चावल, ध्यान से देखिएगा, चावल, दाल, ठीक है, तथा खाद्य तेल।
का जो व्यय है वो है बारह, इसका व्यय जो है स्टार्टिंग में बारह अनुपात सत्रह अनुपात तीन में है। तीन प्रकार की भोजन सामग्री जो हम लोग के घर में अक्सर आती रहती है, चावल है, दाल है, तेल है, बारह, सत्रह और तीन के अनुपात में हम खरीदते हैं। कह रहा है कि इनके वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि होती है। वृद्धि कितने कितने की होती है देखिए, बीस परसेंट की वृद्धि होती है, तीस परसेंट की वृद्धि होती है और पचास परसेंट की वृद्धि होती है। इस तरह से वृद्धि कुछ नजर आई, आपने नोटिस किया यहाँ पर क्या क्या वृद्धि हुई आपने नोटिस कर लिया। ध्यान से देखिए एक बार फिर से मैं जो बता रहा हूँ ये है। जैसे इसने कहा कि हम तीन प्रकार के भोजन सामग्री हैं, एक तो चावल है, दाल है, तेल है, इसमें बीस परसेंट की वृद्धि हुई, तीस परसेंट की वृद्धि हुई और इसमें पचास परसेंट। इसने पूछा कि उसके टोटल व्यय में, पढ़िए तो, परिवार के इन मदों में, इन वस्तुओं पर किए जाने वाले व्यय में कुल कितनी प्रतिशत की वृद्धि हो गई। वो भी प्रतिशत पूछ रहा है, अमाउंट नहीं पूछ रहा। ऐसे टोटल जोड़ लीजिए, पहले इनिशियल कितना योग था, सत्रह तीन बीस और बत्तीस, पहले बत्तीस था, थोड़ा वृद्धि कर दिया जाए। और वृद्धि देखिए सौ में ही की जाती है, माना जाता सौ पे की जा रही है। तो अगर बारह का बीस परसेंट आप बढ़ाएंगे तो आमतौर पर ऐसे कह सकते हैं कि वन पॉइंट टू दस परसेंट होगा, लेकिन हम कहते हैं कि चलो आप लिख दो बारह गुणे एक दशमलव दो। आप ऐसे क्यों सोच रहे हैं आप समझिए, क्योंकि दस बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब सौ में बीस बढ़ जाना वन पॉइंट टू। ऐसे सत्रह का तीस परसेंट बढ़ाना मतलब सत्रह गुणे वन पॉइंट थ्री, और यह तीन का जो है पचास परसेंट बढ़ जाना तीन गुणे वन पॉइंट फाइव। अब देखिए हो कितना जाएगा, जोड़ कर देखिए, यह हो जाएगा बारह बारह में एक सौ चौवालीस होता है, चौदह दशमलव एक हो जाएगा, चौदह दशमलव चार हो जाएगा। सत्रह त्रिक इक्यावन, सत्रह त्रिक इक्यावन, सत्रह इक्कीस सत्रह पाँच बाईस, बाईस दशमलव एक हो जाएगा और पंद्रह तिया पैंतालीस, फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा। मतलब ये बढ़ करके इतना हो जाएगा, जो आप लोग देख पा रहे होंगे बढ़ करके। जैसे अगर इसमें हम बीस परसेंट की वृद्धि करें, इसमें हम तीस की करें, इसमें पचास की करें, तो ये बढ़ करके अगर जोड़िए तो चौदह बाईस छत्तीस चार चालीस और इकतालीस, इकतालीस हो गया। पहले जो बत्तीस होता था अभी इकतालीस हो गया। वृद्धि कितने की हुई, नौ की, गुणे सौ करो बटा आप बत्तीस करो, क्योंकि बत्तीस से वृद्धि हो रही है। चार अठे बत्तीस होता है, चार पच्चीस बार होता है, पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस होता है, बटा आठ कर दें, आठ एक के आठ, सॉरी आठ दूना सोलह, पाँच सोलह छः बाईस, आठ अठे चौंसठ, एक बटा आठ, अट्ठाईस दशमलव या अट्ठाईस सही एक बटे आठ प्रतिशत की वृद्धि उसके सभी मदों में आपको नजर आ जाएगी। आप लोग अगर इसको अच्छे से देख रहे हैं तो आपको समझ में आया होगा। बारह सत्रह तीन में पहले उसकी वृद्धि का अनुपात दिया था, बीस परसेंट बढ़ा, तीस परसेंट बढ़ा, पचास परसेंट बढ़ा। प्रतिशत भी करना आपको अच्छे से क्लियर है। हमको ऐसा नहीं कि हम यहाँ पर एक प्रक्रिया बता रहे, नहीं, आपके पास कई प्रक्रियाएं हैं। जैसे दस परसेंट निकाल करके चल सकते हैं, one point two, two point four जोड़ करके। जैसे ही यहाँ पर सत्रह, यहाँ अगर दस परसेंट निकालते one point seven, three five point one जोड़ करके। ऐसे ही अगर हम लोग पॉइंट थ्री को मतलब हम दो बार पांच बार गुणा कर दे वन पॉइंट फाइव जोड़ करके, हर प्रकार की स्थिति से आप प्रश्न का उत्तर कर सकते थे। और अट्ठाईस सही एक बटे आठ इसके इस राइट सोल्यूशन का नोट जरूर कर लीजिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप में से प्रत्येक सदस्य इस प्रश्न का हल समझ गए हैं और इंपॉर्टेंट प्रश्न के तौर पर नोट कर लीजिएगा, पेट परीक्षा में दिख सकता है। कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट प्रश्नों को आपको क्लिक जरूर।
क्लियर हो गई बातें? बत्तीस क्यों आया? क्योंकि बत्तीस से ही इकतालीस बढ़ा है मतलब हुआ है। पहले वृद्धि, पहले हमारा पूरा खर्च बत्तीस होता था, अभी इकतालीस होने लगा तो वृद्धि आपको नौ की दिखी ना। पहले हमारी पॉकेट से बत्तीस रुपए खर्च होते थे, राइट नाउ हम इकतालीस खर्च कर रहे हैं तो नौ का इंक्रीज आपको दिख रहा है, तो इसलिए इस प्रश्न का उत्तर आप ऐसे ही वृद्धि प्रतिशत के हिसाब से, यही प्रक्रिया है। आगे बढ़ता हूं। अब अगला देखिए, बहुत बढ़िया सा प्रश्न एक आपके सामने बोर्ड पर अपीयर्ड हो चुका है। बारहवां नंबर ध्यान से देखिएगा। Utsavi Utsavi the name of a girl, हर दिन सुनीता को रुपए 400 देना शुरू करती है। उत्सवी ने डोनेट किया सुनीता को प्रतिदिन 400 के हिसाब से, मतलब हर दिन 400 रुपए दिया करती है उत्सवी जी किसको? सुनीता को। लेकिन पिछले पांच दिनों में वह सुनीता को रुपए एक हजार हर दिन दे रही है। पहले शुरुआती दिनों में उत्सवी ने सुनीता को चार सौ रुपए प्रतिदिन देना शुरू किया था, लेकिन सुनीता की डिमांड बढ़ गई तो उत्सवी ने पिछले पांच दिनों में सुनीता को एक एक हजार रुपए दिया। आगे बढ़ता हूं। आज तक, मतलब जब से दे रही हैं और आज तक सुनीता को दिया गया कुल औसत धन रुपए छह सौ है, मतलब छह सौ रुपए टोटल एवरेज के तौर पर सुनीता को मिला है। किसके द्वारा? उत्सवी के द्वारा। इसने पूछा कुल कितने दिनों के लिए उत्सवी ने सुनीता को पैसे दिया, कितने दिनों के लिए उत्सवी ने सुनीता को पैसे दिया, यही हमको बताना है। आप इस प्रश्न को एकदम लॉजिकल ले जा सकते हैं, ऑप्शन से मदद करा सकते हैं। मैं इसका एक सही सटीक तरीका ले जाता हूं जो कि एलिगेशन है। एलिगेशन में मैंने सोचा कि चलो शुरुआती दिनों में उत्सवी ने सुनीता को मान लो यन दिनों तक पैसा दिया, अभी कितने दिन दिया है? पांच। मुझे आप लोग बताते रहिएगा, अगर कहीं किसी को प्रॉब्लम हो तुरंत स्पष्ट करिएगा। उत्सवी ने सुनीता को शुरुआती दिनों में मान लीजिए यन दिन तक पैसे दिए और भी कितने कितने रुपए? चार सौ चार सौ। अंतिम के पांच दिनों, मतलब अभी जो शुरुआत अंत में दिया उसने एक एक हजार रुपए दे दिया। ओवरऑल एवरेज कितना है? छह सौ का है। आपको कंफर्म हो गई सारी बातें? मुझे लगता है कि करने वाले बताने वाले लोग बता सकते हैं उत्तर फटाफट। अभी शुरुआती इन दिनों तक उत्सवी ने सुनीता को पांच सौ सॉरी चार सौ के हिसाब से दिया। राइट नाउ अभी की डेट में उसने एक हजार दिया है। ओवरऑल उसने छह सौ रुपए के एवरेज से दिया। एलिगेट कर डालिए ऐसे जैसे मैं बता रहा हूं आप लोगों को, कर डालिए। देखिए क्या दिक्कत है, इसका डिफरेंस दो सौ का है, इसका डिफरेंस भैया चार सौ का है। अगर आप रेशियो बना देना तो दो अनुपाते एक का है, मतलब अगर दिनों की संख्या की बात किया जाए तो दो अनुपाते एक के रूप में टकरा रहा है। बस आप कुछ ना करो, आप अपनी प्लानिंग के तहत लिख दो दो बटा एक बराबर, यहाँ पे रिलेटेड एन है और यहाँ रिलेटेड पांच है, भैया एन बराबर दस हुआ। अर्थात शुरुआती दस दिनों तक, शुरुआती दस दिनों तक सुनीता को चार चार सौ रुपए मिले थे। हमसे क्या पूछा, लाइन पढ़िए, कुल कितने दिनों तक, मतलब शुरुआत में दस दिन थे, अभी उसने पांच दिन तक और इंक्लूड किया था एक एक हजार, मतलब मेरे हिसाब से सही सही दिन पंद्रह हो जाना चाहिए जब उत्सवी ने सुनीता को पैसे दिए हैं। तो पंद्रह दिनों तक उत्सवी को पैसे देने पड़े सुनीता को। शुरुआत के दिन दस थे जब उसने चार सौ के हिसाब से पैसे का भुगतान किया था, और आज की डेट में <coughs> आज की डेट में जो अभी अंतिम के पाँच दिन आए थे उसमें उस सभी ने सुनीता को एक एक हज़ार रुपये दिया था। ओवरऑल उसने छः सौ के हिसाब से भुगतान एवरेजन किया था। आशा करता हूँ पंद्रह दिन आप सभी का उत्तर करेक्ट बन रहा होगा। बारहवें प्रश्न के राइट सोल्यूशन के तौर पर आप इस प्रश्न का हल यहाँ पे नोट कर लीजिए और अगले प्रश्न पर आगे बढ़िए। यस, अगला प्रश्न देखिएगा। मैं गारंटी दे रहा हूं कि ऐसे प्रश्न या इस पैटर्न पर प्रश्न आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे, ये ले लीजिए आप लोग, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट मान के चलो इस पर प्रश्न आपको जरूर मिलने वाले हैं। कुछ फार्मूले हैं जो कि यहाँ पर अगर इस प्रश्न को आप देखेंगे तो काम करते नजर आएंगे। मैंने भी बताया है और अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, क्लास में भी बताया गया और हमेशा ये बताया जाता है। अगर आप इसको नोटिस करो तो ऊपर ए प्लस बी का होल वर्ग नजर आ रहा है, माइनस ए माइनस बी का होल वर्ग नजर आ रहा है, डिवाइड बाई, अगर सोचो यह क्या है पता है, दो गुणे दो गुणे नौ सौ तिरालीस है, नौ सौ तिरालीस है। और यह क्या है पता है, दो गुणे दो गुणे आठ सौ चौंसठ है। आप चेक कर लीजिए चाहे। मतलब अगर सोचो तो नीचे हमें फोर ए बी नजर आ रहा है, फोर ए बी नजर आ रहा है। मैं आपकी जानकारी के लिए दो पॉइंट कराऊंगा, लिख लीजिए अपनी कॉपी में। एक तो लिखिए ए प्लस बी का होल वर्ग प्लस ए माइनस बी का होल वर्ग बराबर होता है ट्वाइस ए वर्ग प्लस बी वर्ग, ये होता है। फिर एक लिखिए ए प्लस बी का होल वर्ग माइनस ए माइनस बी का होल वर्ग बराबर हो जाता है फोर ए बी। ये आपको समझना है। तो यहाँ पर इस फार्मूले का उपयोग किया गया है इस पैटर्न में, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं फोर ए बी। और नीचे भी देखो तो आपको फोर ए बी नजर आ रहा है। जब दोनों फोर ए बी हैं इनका मान एक बता दें, कितना बता दें, एक बता दें। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? दोनों जब फोर ए बी थे ऊपर नीचे, जैसे ये दो पॉइंट आप लोग नोट करना है, ए प्लस बी का होल वर्ग प्लस ए माइनस बी का होल वर्ग, कभी जरूरत पड़ी तो ए ये जाएगा तो डिवाइड करेगा अगर इसको तो दो बचेगा। इसी प्रकार से इसका मान फोर ए बी होता है। जब ऊपर फोर ए बी है, नीचे थोड़ा उसने घुमा फिरा के हमारे सामने कहा कि ऐसे लिख लीजिए, तो हम लिख लिए, क्या दिक्कत था, मैंने उसको समझ भी लिया कि कैसे बन रहा है। तो नीचे भी फोर ए बी ऊपर भी फोर ए बी, मान कितना आएगा बताएं, एक होगा। तो ये हो गया तेरहवां प्रश्न, और तेरहवें प्रश्न का उत्तर आपके सामने अपीयर्ड हो चुका है। और इस टाइप से इस प्रश्न का उत्तर आपका एक बनकर राइट सोल्यूशन के तौर पर आ रहा है। आप सभी लोग लिख सकते हैं। मैंने अभी जो तीन प्रश्नों में लगातार इंपॉर्टेंट लिखा है उनमें यह भी रहे, उनमें यह भी रहेगा। हालांकि ये तीस प्रश्न है तो तीस में बहुत कम इंपॉर्टेंट ऐसे थोड़ी होता है, मैं तीस को ही इंपॉर्टेंट मान के चल रहा हूं। लेकिन अगर इंपॉर्टेंट के नज़रिए से देखें तो मैंने अभी शुरुआत में ग्यारह, बारह भी लगाया, तेरह भी लगाया, चौदह भी मैं लगा रहा हूं कि इंपॉर्टेंट है। आप इस प्रश्न को देखिए कैसे इंपॉर्टेंट है, मैंने क्या सोचा है। अगर इनके ऑप्शन को भी ध्यान से देखना पड़ेगा, हम लोग को प्रश्न भी देखना पड़ेगा, ऑप्शन भी ध्यान से देखना पड़ेगा, दोनों को मद्देनजर रखते हुए प्रश्न का हल करना पड़ेगा। आपके सामने है माइनस टू की पावर माइनस टू फिर माइनस टू, फिर माइनस टू। देखिए दो चीज़ें होती हैं इंडिसेस, अगर आपने पढ़ी है, मेरे से पढ़ी, कहीं से पढ़ी है। मान लो अगर हम लिखें दो की पावर तीन, फिर लगा दे पावर दो, या ऐसे लगाएँ दो की पावर तीन की पावर दो, फर्क होता है दोनों में। इसका अर्थ भैया हो जाएगा दो की पावर छः परस्पर मल्टीप्लाई, जबकि इसका अर्थ होगा दो की पावर तीन की पावर दो अर्थात नौ। देखिए अंतर आता है दोनों में। पावर पर पावर तो फर्स्टली पावर इज अप्लाइड, और पावर अप्लाइड ऑन पावर तो पावर इज मल्टीप्लाइड। देखो जैसे इस तरह का हो तो मल्टीप्लाई हो जाता है, बट कॉन्सेप्ट यहाँ डिफरेंट है। यहाँ सबसे पहले हमें पावर टू पावर ही मैनेज करना पड़ेगा, और वो भी बड़ा अच्छा कर दिया इसने कि बहुत कैलकुलेटिव नहीं कराया है। अगर आप सोचो जैसे हम इसको सोचे, इसको ध्यान से देखते जाइएगा मेरी बातों को, क्योंकि यहाँ तक तो इसने सब में दिया ही दिया है। यहाँ सोचिए क्या होगा, माइनस टू की पावर माइनस टू है। आपको आइडिया है कि अगर पावर नेगेटिव होती तो पावर को पॉजिटिव कैसे बनाया जाता है? जैसे अगर हमने लिखा ए की पावर माइनस एन, तो आप कहोगे सर इसको लिखे एक बटा ए की पावर एन, यही काम मैं यहाँ भी करूंगा। तो माइनस टू की पावर आप कितना लिख सकते हैं? अगर हम माइनस टू को ऐसे सोच रहे थे, हम इसको लिख सकते हैं कितना, एक बटा माइनस दो की पावर दो हो जाएगा। अर्थात इसको आप एक बटा चार लिख सकते हैं सिंपली। मतलब ये स्थिति बनी, ये तो है ही है मेरे पास, इसके ऊपर माइनस दो है और इसकी पावर एक बटा चार हो चुका। यही ऑप्शन हमें कहीं दिख जाए तो मेरा काम हो जाए, मेरा काम बन जाए। जैसे हमने केवल इन दोनों को हल किया, मुझे मिला एक बटा चार। तो यह एक बटा चार अगर है तो यह एक बटा चार इसी के ऊपर अप्लाइड है और यह ऑलरेडी इसके ऊपर अप्लाइड है, तो यही तो साफ साफ ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है आपको। कहीं दिक्कत है क्या? आप देखो माइनस, और ये आप एक चीज जानते हो कि नेगेटिव की पावर मतलब वर्ग हमेशा धनात्मक होता है। ये मत सोचना, जैसे हमने क्या किया, माइनस दो की पावर माइनस दो था, मैंने कहा भाई लिख लो ऐसे ही पहले, फिर सोचो। इसने कहा कि अगर हम नेगेटिव है तो हमको पॉजिटिव बना दो, आप नीचे चले जाओ, ये नीचे आ गया। और माइनस एक बटा दो की पावर अगर दो है तो simply it become one by four, और वन बाई फोर को इसके ऊपर जस्ट अप्लाई कर दीजिए, आपको पहले ऑप्शन को ही अपना उत्तर बना लेना। मेरी बात से समझ में आपको आया होगा आप कैसे किए होंगे, इस प्रश्न की प्रक्रिया क्या है। चौदहवां प्रश्न आपको उत्तर दे रहा है कितना है, चौदहवां दे रहा है माइनस दो की पावर माइनस दो की पावर एक बटा चार। This is the right solution, और ये आपको नंबर ए में दिया गया है। प्लीज सभी लोग इसको उतार लें। इनको भी मैं कम इंपॉर्टेंट नहीं कहूंगा, ये जो प्रश्न दिया गया है इसको भी मैं कम इंपॉर्टेंट नहीं कहूंगा, तो आप इसको भी लगाइएगा मेरी तरफ से, ठीक है। लगातार अगर इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि तीस ही प्रश्न है, तो इंपॉर्टेंट में कोई कमी नहीं है, सबके सब आपको ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट नजर आएंगे। प्रश्न देखिए, यहाँ पर एक पैटर्न आपको दिखेगा, जैसे आपने पढ़ा होगा ए प्लस बी का प्लस सी का होल वर्ग। अगर ये फार्मूला हम सबको क्लियर है और याद तो होगा ही, इतना समझदारी सबके अंदर है। ए वर्ग प्लस बी वर्ग प्लस सी वर्ग plus twice A B plus twice B C plus twice C A, यही पैटर्न काम आएगा अगर इस क्वेश्चन को हम हल करें। Root two plus root three minus root five का होल वर्ग है, नियमतः चाहे बीच में कितने भी माइनस लगे रहें, वर्ग वाले सभी पद सिंपली वर्ग हो जाते हैं पॉजिटिव में। ये देखिए ऐसे हो गया, मतलब रूट टू का वर्ग दो, रूट तीन का वर्ग तीन, रूट पाँच का वर्ग पाँच। अब सुनिए, प्लस ट्वाइस ए बी मतलब दो गुणे रूट छः हो जाएगा। एक माइनस जहां जहां अप्लाइड होगा सबको माइनस बनाएगा, तो माइनस में क्या लिखेंगे, माइनस टू रूट पंद्रह जब इसके इसके साथ होगा बी सी, और माइनस टू रूट टेन होगा जब सी ए करेंगे, सी ए कर दीजिए। इतना हमने लिख दिया। और साथ साथ देखो इसके आगे लिखा क्या है, माइनस टू रूट सिक्स है, प्लस टू रूट पंद्रह है, प्लस टू रूट टेन है। आप समझ गए हैं, सब, सब खत्म है। देखो सब खत्म हो चुके हैं, ये सब खत्म हो चुके हैं, हमारे पास बच रहा है दो तीन पाँच पाँच दस। तो राइट सोल्यूशन इस प्रश्न का कितना हो जाएगा, दस। करेक्ट हल है, आप लोग नोट कर सकते हैं, दस ही इस प्रश्न का करेक्ट आंसर माना जाए। आप कंफर्म कर लीजिएगा पंद्रहवें प्रश्न का कितना हल है, दस है। जो आपने लोगों ने देखा कि प्रायोरिटी बेस कैसे हम लोगों ने वर्किंग करी और अंततः उत्तर हमारे सामने। तो करेक्ट आंसर के तौर पर आप इस पंद्रहवें प्रश्न को नोट कर लीजिएगा, आपके सामने उत्तर आ चुका है। आइए फिर से अगला प्रश्न किया जाए। बहुत बढ़िया सा प्रश्न है और फोकस्ड होकर अगर आप समझेंगे तो आपको कंफर्म बातें समझ में आएगी कैसे वर्किंग करनी है, क्या प्रोसेस। नीचे दी गई तालिका में आठ अलग अलग राज्यों सॉरी देशों में रहने वाले लोगों की संख्या, रहने वाले लोगों की संख्या और प्रत्येक देश की प्रति व्यक्ति आय का वितरण दिया गया है, दिखाया गया है। एक साथ लिए गए इन देशों की कुल जनसंख्या 200 करोड़ है। जैसे अगर आप सोचो कि यहाँ पर देश की संख्या कितनी है, आठ है। कंट्री अगर देखो तो एक से लेकर आठ तक की देश हैं। टोटल आठों देश में मिलाकर 200 करोड़ इनके हिसाब से पॉपुलेशन है। जैसे हम तो जनरली जानते हैं कि भारत में ही लगभग लगभग हम लोग डेढ़ सौ प्लस हैं, अकेले भारत की बात किया जाए, ये आठ देश मिलकर के 200 करोड़ हो रहे हैं, तो हम कितने मजबूत हैं आप समझ लीजिए हमारी क्षमता, मतलब हमारे हमारे देश की क्षमता। लोगों की संख्या का विवरण उस 200 करोड़ को इन हिसाब से बांटा गया है। यहाँ 12 परसेंट देश में है, इसमें 24 है, इसमें 15 है, 17 है, इस प्रकार से दिया गया है। प्रति व्यक्ति आय दिया गया है जो करोड़ डॉलर में है, जो प्रति व्यक्ति आय यहाँ पर उन्होंने अलग अलग देशों की दी गई है, ग्यारह आठ सौ पचास, पाँच हज़ार तीन सौ पचास, इस प्रकार से दो इन्फॉर्मेशन हम लोग को दिया गया है। अगर आप लोग प्रॉपरली देख पा रहे हैं, हमें देश बताए गए हैं, 200 करोड़ की पॉपुलेशन के हिसाब से उनका बंटवारा परसेंटेज में समझना है और साथ साथ हर व्यक्ति कितना कमाते हैं, उनकी आय क्या है, यह दोनों चीज़ें मेंशन की गई हैं और इन्हीं का उपयोग करते हुए हमें प्रश्नों को हल करना है जो हमारे सामने अब आगे दर्शाए जाएंगे। आप एक एक करके समझिए प्रॉपरली। जैसे इसने हमसे क्या पूछा इस प्रश्न में, सबसे अधिक और सबसे कम आबादी वाले देश की जनसंख्या में अंतर बता दो। आपको पहले से जानकारी हो, टोटल मिला के 200 हैं, 200 करोड़ टोटल पॉपुलेशन है, इतना पहले दिमाग में रखिए। मुझे आप लोग ये कंफर्म कर दो कि सबसे अधिक आबादी कहाँ है, 24 परसेंट, सबसे कम आबादी कहाँ है, 6 परसेंट, दोनों में अंतर कितना है, 18 परसेंट।
अठारह परसेंट अगर हम 200 करोड़ का निकालें, कितना होगा आप मुझे बता दो। अठारह बटा सौ गुणे दो सौ। आप उत्तर तुरंत मेरे पहले बता दीजिए, अठारह दूना छत्तीस, दोनों के बीच का अंतर कितना है? छत्तीस करोड़। सबसे अधिक आबादी और सबसे कम आबादी वाले देशों की जनसंख्या में जो अंतर है वो 18 परसेंट है अगर सोचो, और उस 18 परसेंट का मान निकाल दिया तो कितना आ रहा है बताएँ? छत्तीस परसेंट आएगा, अठारह दूना छत्तीस होगा, ठीक है? अठा है? ये होगा भाई, छत्तीस आएगा, यस छत्तीस होगा करेक्ट आंसर। तो अठारह छः चौबीस होता है, और क्योंकि दोनों का फर्क अठारह का है, अठारह छः चौबीस का मतलब अठारह परसेंट निकालेंगे दो सौ करोड़ का, तो छत्तीस करोड़ की डिफरेंसेस यहाँ पर सोलहवें प्रश्न का नजर आ रहा है। ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ता हूं, अगला प्रश्न आपके सामने बोर्ड पर आ चुका है, देखिए ध्यान से क्या बोला है, पढ़िए। देश पांच, हम देश पांच में हैं कि कुल जीडीपी करोड़ डॉलर में बताइए। देश पांच की कुल जीडीपी आपको बतानी है करोड़ डॉलर में। पहले देश पांच में चलिए, आबादी बताइए क्या है, सात परसेंट, और प्रति व्यक्ति कमाता कितना है, दो हजार दो सौ साठ। पहले आप पॉपुलेशन बता दीजिए, पॉपुलेशन है कितनी। 200 करोड़ की टोटल पॉपुलेशन में अगर इनका योगदान सात परसेंट का है तो आपको पता है सात बटे सौ गुणे दो करेंगे तो चौदह करोड़ पॉपुलेशन ही होगी। क्या किसी को इसमें गुंजाइश है, प्रॉब्लम है? पहले आप बताओ क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि सात बटा सौ करेंगे आप, क्या करेंगे, सात बटा सौ करेंगे। बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैं इसको बार बार लिख रहा हूँ। शून्य खत्म करिए, सात दूना चौदह, चौदह करोड़ की पॉपुलेशन है। प्रति व्यक्ति कमाता कितना है, दो हजार दो सौ साठ। भैया इनका गुणा कर दो, गुणा करिए, शून्य हुआ, चौदह छंग चौरासी की चार हासिल, आठ चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस की हासिल तीन, चौदह दूना अट्ठाईस तीन इकतीस, इकतीस हजार छः सौ चालीस है। ये आपको बी ऑप्शन में दिया है। देश पाँच की टोटल आबादी चौदह करोड़ है और चौदह करोड़ के हिसाब से हमने अगर प्रति व्यक्ति आय को नोटिस किया तो हमको पता चल गया कि उसकी कुल जीडीपी कितनी है, इकतीस हजार छः सौ चालीस है। राइट सोल्यूशन आपके इस प्रश्न का हल है। तो ये हो गया सत्रहवें प्रश्न का करेक्ट हल जो कि आपको दे रहा है किस ऑप्शन में, बी ऑप्शन में। बी ऑप्शन लगा दीजिए, इकतीस हजार छः सौ चालीस, बिल्कुल गलत मत करिए, सही उत्तर सभी लोग देते चलिए, गलती की गुंजाइश ना रहे, तो यही सबसे उचित होता है, यही सबसे स्पष्ट होता है। अगला प्रश्न आपके सामने बोर्ड पर आ चुका है। तीसरी सबसे कम प्रति व्यक्ति आय के साथ, मुझे आप बताइए, अगर हम आपसे पूछें इसमें सबसे कम आय, सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला देश कौन सा है, तो मुझे तो यही नजर आया जो देखो 2260। लेकिन हमें तीसरे नंबर पे पता करना है, जैसे हम ऊपर से नहीं काउंट कर रहे अपने आप को, नीचे से काउंट कर रहे हैं। अगर हम तीसरी सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला देश ढूंढेंगे तो पहले तो ए दिखा, फिर दूसरे नंबर पे ए दिखा, तीसरे नंबर भैया इसके ऊपर वाला है। आप अगर चेक कर लो तो मेरे हिसाब से तो मैं सहमत हूँ। ये है वह देश जिसमें इनकम प्रति व्यक्ति आय में के हिसाब से अगर कंपेयर किया जाए तो वह नीचे से तीसरे स्थान, नीचे से तीसरे स्थान पर है।
के साथ देश के लिए कुल जीडीपी करोड़ डॉलर में बतानी, तो इसका भी हमें जीडीपी निर्धारित करना है। अभी अगर हम 200 करोड़ की आबादी है कुल मिला के और हमारी टोटल पॉपुलेशन 17 परसेंट है, तो 17 दूना चौंतीस, आप ये कैसे कर रहे हैं बार बार मैं बता रहा हूँ, सत्रह बटा सौ कर दीजिए गुणे दो सौ करिए तो आपको टोटल पॉपुलेशन सत्रह गुणे चौंतीस नजर आया। अब आपको चार हजार, देखो चौंतीस गुणे चार हजार आठ सौ चालीस कर, परस्पर इनका गुणा करना है और इनका जब आप गुणा करेंगे तो आप मुझे बताइए चौंतीस को अगर हम चार हज़ार आठ सौ चालीस से गुणा कर देते हैं इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका मान कितना आ जाएगा, प्रत्येक लोग हमें बता दें कितना हो गया। चौंतीस गुणे चार हज़ार आठ सौ चालीस, एक तो ये देखो एक लाख चौंसठ हज़ार पाँच सौ साठ हो जाएगा। परस्पर जब गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक लाख चौंसठ हज़ार पाँच सौ साठ। डी ऑप्शन होगा भाई, ऐसे इधर उधर बता रहे हैं आप लोग। पहले तो इनकी पॉपुलेशन देखो कितना है, चौंतीस करोड़, प्रति व्यक्ति आय कितनी है चार हज़ार आठ सौ चालीस, गुणा कर दीजिए कितना हो जाएगा, एक लाख चौंसठ हज़ार पाँच सौ साठ होगा। डी ऑप्शन इस प्रश्न का करेक्ट हल है। वह देश जो कि प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से लोवेस्ट में तीसरे नंबर पे था, सबसे मिनिमम में चार हज़ार आठ सौ चालीस उसकी प्रति व्यक्ति आय थी। साथ साथ उनकी आबादी चौंतीस करोड़ की थी, चौंतीस से गुणा कर दी, उत्तर आपके सामने। ये हो गया हमारा अठारह नंबर, हमने इसको किया डन और हम बढ़ते हैं अब उन्नीस। आप मुझे बताइए किस देश में सबसे ज़्यादा जीडीपी है? अब सोचो, यहाँ देशों की संख्या आठ है, सबसे ज़्यादा जीडीपी हमें निकालनी है, लेकिन हमारे पास ऑप्शन कितने हैं, चार हैं। ऑप्शन चार है तो आपको इन आठ पर फोकस नहीं करना है, केवल इन चार पर फोकस करना है। इन चारों में सबसे ज़्यादा जीडीपी किस देश की है? तो सबसे पहले हम देश एक को देखेंगे, देश दो को देखेंगे, तीन को देखेंगे, आठ को देखेंगे। मतलब इनके हिसाब से आप चलिए, हमें देश एक पर काम करना है, दो पर, तीन पर और आठ पर काम करना है और सबसे ज़्यादा जीडीपी वाला देश आपको निर्धारित करके बताना है। मैं आपको कहता हूं कि पहले आप डेटा मैच कराइए, जैसे परसेंटेज, क्योंकि 200 करोड़ की आबादी है, 200 करोड़ की, 200 करोड़ के हिसाब से अगर आप चलेंगे तो 12 दूना है 24 होगा। कितना होगा, 24। आप क्या करोगे बताइए, 24 गुणे ग्यारह हज़ार आठ सौ पचास करेंगे, 24 दूना अड़तालीस होगा, अड़तालीस गुणे पाँच हज़ार तीन सौ पचास करेंगे, पंद्रह दिया पैंतालीस होगा, सॉरी पंद्रह दूना कितना होगा, तीस होगा, पंद्रह दूना कितना होगा, तीस होगा। समझते जाइएगा, तीस गुणे नौ हजार नौ सौ करेंगे, अंततः आठ दूना सोलह होगा, सोलह गुणे दस हजार चार सौ दस करेंगे। आप मुझे बता दें कि सबसे ज्यादा जीडीपी यहां पर किसकी निकलकर सामने आ रही है, आपको कंफर्म करना है। हमारे पास तीन देश हैं, एक तीन और आठ, एक दो तीन और आठ। हमें पूरे पर काम नहीं करना है, सबके पास नहीं जाना है, लेकिन हमें इन चार देशों में ही कंपेयर करना है किसकी जीडीपी सर्वाधिक है, किसकी जीडीपी सबसे ज्यादा है। आप लोग थोड़ा सा फोकस होकर के बताइए तो मैं आपकी बातों पर आगे बढ़ूं लेकर के इन सारी प्रक्रियाओं। क्लियर है, समझ में आ रहा है कि नहीं, एक बार कंफर्म करते चलिएगा। मुझे बताइए किसका सबसे ज्यादा है, कौन कर रहा है।
चौबीस से अगर मैं ग्यारह का गुणा करूँ, देखो यहाँ पर आप इसको मान लो ग्यारह हज़ार है, आसपास ऐसे सोचिए, ऐसे पूरा मल्टीप्लीकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। चौबीस को अगर मैं दस से गुणा करता हूँ तो दो कर, मतलब एक तरह से अगर ऐसे सोचा जाए, भाई दस हज़ार से अगर हम गुणा कर दें तो चौबीस गुणे दस हज़ार बेसिकली हो जाएगा। अड़तालीस गुणे अगर मैं पाँच करता हूँ, पाँच से करिए, पूरे से मत करिए, क्योंकि यहाँ पर ग्यारह है, पाँच अठे चालीस, पाँच चौके बीस, अगर इसके हिसाब से करिए तो आपको पता है दो चौबीस से ऊपर जाएगा, तो पच्चीस मान लीजिए, दो पचास मान लीजिए। अड़तालीस से अगर हम इसको गुणा करते हैं, देखिए अड़तालीस से अगर मैं पाँच को गुणा, पाँच अठे चालीस, पाँच चौके बीस, दो बाईस, इससे तो कम है फिलहाल, ठीक है, पाँच पाँच अठे चालीस, पाँच चौके बीस, बीस चार चौबीस, इससे कम है फिलहाल। दस से ही इसको गुणा कर दीजिए तो अगर देखिए तो यह आपका तीन प्लस समथिंग हो गया। सोलह धाम में एक सौ साठ, सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो तीन वाला आएगा, मतलब देश तीन है जिसकी जीडीपी सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा जीडीपी सी ऑप्शन में है, देश तीन की है। अगर आप गुणा करके देखिए तो तीस को अगर आप दस हजार के आसपास से गुणा कर दीजिए तो सबसे ज्यादा जीडीपी यहाँ पर सी ऑप्शन है। बहुत सारे लोगों ने हमें पहला, दूसरा, तीसरा तमाम बता दिया था। सबसे ज्यादा जीडीपी हमारे पास सी देश में, कंट्री सी की है, और सबसे कम जीडीपी अगर सोचा जाए तो ना ये आपका कंट्री एट का है, सबसे कम वाला ए है। अगर मैं आपसे कम पूछा होता तो आप मुझे देश आठ का बताते, सबसे ज्यादा मैं, मैं कहूंगा देश तीन का है। तीन इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन है, आप लोग नोट करिए। क्लियर है? ये हो गया उन्नीस। आइए बीस को देखा जाए। किस देश की जीडीपी सबसे कम है? ऑप्शन वही है, तो इसमें आपको करने की जरूरत है नहीं, ऐसे फटाफट तेजी के साथ कमेंट बता दें, इसमें तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाना चाहिए। सबसे ज्यादा जीडीपी तो आपने बता दिया था, सबसे कम जीडीपी वाला देश कौन सा होगा बिना वर्किंग के? आपको इसको तुरंत बता देना चाहिए। अभी अभी हमने इसी को किया था, अभी अभी हमने इसी को किया था, तो यहां पर कितना आया था देश हमारा आठवां जो था वह सबसे कम जीडीपी वाला देश था। इस प्रकार से इस प्रश्न का right solution. Yes yes yes, clear हो गई बातें, बात समझ में आई? बीस नंबर डन है। अब आगे देखिए, आपके सामने फिर से एक प्रश्न आया, zero point zero six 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 so on dot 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 two point four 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 so on का हमको मान बताना, का मान बताना है। आइए प्लीज हल किया जाए सभी लोग, कैसे करेंगे बताइए। इसका अर्थ क्या है, जीरो पॉइंट जीरो छः और छः छः के ऊपर बढ़ता जाएगा बार। आप अगर ध्यान से देखिएगा जीरो पॉइंट जीरो फिर six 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 इसी कड़ी में इसी क्रम में यह बढ़ता चला जाएगा। इसमें कोई समस्या किसी को नहीं होनी चाहिए, आप सबको कंफर्म हो जाना। क्लियर हो गई बातें। जबकि अगर इसकी बात किया जाए तो टू पॉइंट या फोर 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 अर्थात इसके ऊपर बार है और यहाँ पर छह के ऊपर। आइए हल कर दिया जाए फटाफट। इसका मतलब क्या होगा बताइए। इसका मतलब सिंपली छह होगा बटा एक बार नौ एक बार जीरो होगा। क्यों? क्योंकि आपको कंफर्म है। जैसे अगर आप ऐसे सोचिए, नियमता तो ये होता है कि जब किसी पद के ऊपर बार होता है किसी के ऊपर नहीं होता है तो पहले एज it is उसको उतारा जाता है, उसमें जो नहीं है उसको घटाया जाता है। जितने पदों के ऊपर बार है उतनी बार नौ लिखा जाता है, जितने के ऊपर नहीं उतनी बार जीरो लिखा जाता है। तो छह बटा नब्बे हो गया गुणे। अब इसको देखिए दो प्लस इसको आप करिए चार बटा नौ, भैया इसको हम कहीं और कर लेते हैं।
दो प्लस चार बटे नौ, ये हो जाएगा आपका सीधा सीधा, क्योंकि चार बटा नौ, नौ दूना अठारह, चार बाईस बटा नौ हो गया। इसको आप लिखिए बाईस बटा, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। या बाईस बटा नौ है या कन्फर्म है, आपके सामने है, मतलब ये छः बटा नब्बे है और गुणे बाईस बटा ये नौ है। अब आप इसको हल कर डालिए, देखिए उत्तर कितना आता है, सब लोग फटाफट बता दें हमें कितना आंसर हो जाएगा इसका, कितना आंसर आ रहा है बताएँ। देखिए हम लोग क्या लिखेंगे, ये अगर ऐसा होता कि 0.06 के ऊपर बार होता, थोड़ा सा मतलब प्रश्न को बनाते समय रखा गया उस तर्ज में, मेरे हिसाब से जैसे अगर यहाँ पे होना चाहिए था 0.060606 ऐसे होता तो प्रश्न ज़्यादा सटीक बनकर आ रहा था, ठीक है। लेकिन प्रश्न जैसे दिया है उस हिसाब से भी अगर मैं चलूंगा तो कैलकुलेटिव आपको देखना पड़ेगा, अन्यथा ये सबसे बेहतर था कि प्रश्न हमारा ऐसे होता। मैं आपको स्पष्ट बता दूं, यह इसी तर्ज पे प्रश्न को रखा भी गया है नियमतः। ये होना चाहिए था zero point zero six zero six zero six and so on, और यहाँ पर two point four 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 आप देख ही पा रहे हैं। मतलब अगर यह होता ना तो यह हो जाता कि 0.06 के ऊपर बार और 2.4 के ऊपर बार, ऐसे बनता। तो आप इसको क्या लिख सकते थे पता है, इसको लिख सकते छः बटा निन्यानवे। तो क्या लिख सकते थे, अभी अभी लिखा है बाईस बटा नौ, बाईस बटा नौ। हम क्या कर देते कुछ काम देखो, जैसे ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह अठे ग्यारह नौ निन्यानवे, फिर तीन दूना छः, तीन तिया नौ, मतलब आपके सामने क्या हो गया चार बटा सत्ताईस। सत्ताईस को अगर हम चार से भाग कर देते हैं तो पॉइंट एक आएगा तेरह, फिर एक के बाद छः बार जाएगा दो आठ, मतलब नियमतः आपका पॉइंट वन सिक्स कितना हो जाएगा। अगर हम इसको हल कर डालते, इसको सही से समझते तो आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर one point six zero point one six two eight के आसपास आंसर हो जाता, यह करेक्ट होता। और आप लोग इस प्रश्न को ऐसे ही इसी तर्ज पे लेके चलिए, अन्यथा वो भी प्रक्रिया थी उसका भी गलत नहीं हो सकता है, ठीक है, उसका भी प्रोसेस हो सकता है, आप लोग अगर उसको भी समझिए यह भी प्रश्न हल किया जा सकता है। बट आप इस प्रश्न को ऐसे मानिए कि जैसे मैंने अभी आपको बताया है। यह नोटिस 0.060606 और उसी के हिसाब से इस प्रश्न का निर्माण भी किया गया था, इस प्रश्न को प्रोसेस भी किया गया था। आप लोग इस प्रश्न को यहाँ पर 0.060606 के हिसाब से देखिएगा, आपका सटीक आंसर उसी हिसाब से निर्धारित। आई होप आप सबको समझ में आया है कैसे किया आपने C option point one six two eight is the right solution जो कि सी ऑप्शन में आपको दिया गया है, ये कंफर्म हो गया। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पर है, थोड़ा ध्यान से देखिए। लिखा है x plus one upon x, please सभी लोग बताएं इसका उत्तर कितना है। हमसे पूछा x cube plus one upon x cube divide by x की power one by eight plus one upon x की पावर वन बाई एट का मान आप लोग बता दें। ये देखिए प्रश्न है। अब इस प्रश्न को कोई सोचे कि हम चले फार्मूले के हिसाब से कैलकुलेट करें और प्रॉब्लम को हम लोग ऐसे सेटल करें तो संभव नहीं है। कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा ये कैसे बना तो कैसे बना। कुछ बातें समझो। अगर आप x का मान एक ले लो, एक लेते ही यह तुरंत एक होगा, प्लस एक बटा एक होगा अर्थात दो होगा, मतलब x का मान एक निर्धारित किया जा सकता है।
यक्स का मान कंफर्म है कि एक निर्धारित कर सकते हैं। अगर यक्स का मान एक है और एक की पावर आप चाहे जो लगाएँगे उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, एक ही रहता है। एक की पावर एक, एक की पावर एन हमेशा एक ही रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं आता है। इस हिसाब से, इस हिसाब से अगर हम जो हमारे पास रिक्वायरमेंट है बेसिकली उसका हल सोचेंगे, तो यहाँ भी एक की पावर तीन है, यहाँ भी एक की पावर तीन है, हम लोग सॉरी अठारह था ना कि एक बटा आठ था। भाई देखो ध्यान से, इतना कंफ्यूज भी नहीं किया था उसने, हमने ही सोचा और दूसरा हिसाब सोच लिया। यहाँ पर भी एक आएगा ऊपर, यहाँ भी एक आएगा, तो एक बटा एक भैया एक ही हो जाएगा। यहाँ पर इस प्रश्न का हल सी ऑप्शन होना चाहिए, एक आएगा राइट सोल्यूशन। आप समझो, हमने कहा कि अगर हम एक्स एक लेके चलेंगे तो दो निश्चित है, उसी एक का उपयोग मैंने इसके लिए किया, एक प्लस एक, एक प्लस एक बेसिकली यह आपका होगा और यह भी एक प्लस एक होगा। मतलब नियमतः अगर सोचा जाए तो यहाँ पर दो बटा दो हुआ अर्थात एक हुआ, मतलब इसका मान भी एक है, दो है और इसका मान भी दो है, तो दो बटा दो बेसिकली क्या होता है बताएँ, दो बटा दो आपका एक ही होता है। तो इस प्रश्न के लिए आप लोग बाईसवें के लिए एक लगा दो राइट सोल्यूशन। आशा करता हूँ ये भी कंफर्म हो गया है, क्लियर है। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, अगले प्रश्न पर आता हूँ। अब मुझे आप बता दें, ऐसा प्रश्न, ये डिमांडिंग क्वेश्चन है, ये प्रश्न आपको सेलेक्टेड भी है, दिख भी सकता है। मुझे दो भिन्न दिए गए, पाँच बटे छः और आठ बटा पंद्रह। मेरे से कहा गया, ठीक है, मेरे से कहा गया कि आप मुझे बताओ कि इनमें से जो ऑप्शंस दिए गए हैं कौन सा इनके मध्य में नहीं आता। हमेशा अगर मध्य की बात मैं करूंगा तो वह संख्या होगी जो किसी, जैसे मान लो अगर एन सोचा जाए तो किसी एक से बड़ी होगी दूसरे से छोटी होगी। मतलब एन अगर मान लो हमने कहा दो और पाँच के बीच में, दो और पाँच के मतलब दो से बड़ा हो पाँच से छोटा हो। अगर आप सोचें इन दोनों भिन्नों में, इन दोनों भिन्नों की अगर बात किया जाए तो यह आपका बड़ा है या छोटा है या तो कन्फर्म है। मेरे सामने ऐसा कौन सा नंबर है जो इनके बीच नहीं आएगा? अगर आप सोचें नियमतः तो यहाँ पर यह दो बटा तीन है जो कन्फर्म है कि इससे छोटा होगा इनसे बड़ा होगा, यहाँ पर इनसे बड़ा होगा इनसे छोटा होगा, तीन बटा चार भी आ जाएगा, पाँच बटा, मतलब अगर ऐसे सोचा जाए, देखो क्या हो रहा है भाई, हम तो कंफर्म हो चुके हैं। अगर हम ऑप्शन डी को फोकस करें, यह तो प्योरली इंटीजर है भाई, इनकी बात करो यह भी एक से छोटा है, एक से छोटा है, यह भी एक से छोटा है। अगर मैं नंबर लाइन पे होता तो मेरे पास नंबर लाइन अगर ये बनी होती, यहाँ जीरो होता यहाँ एक होता, यहाँ जीरो होता यहाँ एक होता, यहाँ कहीं पाँच बटे छः होता, यहाँ कहीं आठ बटे पंद्रह होता। ये तो बहुत दूर की बात है, ये तो मतलब दो तीन चार बहुत दूर है। तो मतलब ये दो तीनों ऑप्शन हैं, ये इनके बीच आ सकते हैं, लेकिन यह छः कभी नहीं आएगा। तो डी ऑप्शन आपके इस प्रश्न का हल है। और मुझे नहीं लगता इतना एक्सप्लेन करने की मेरे को आवश्यकता है। आप सभी लोग जो है इतनी स्वीकारता रखते हैं और इतना कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर, कोई दिक्कत की बात नहीं। यस, आगे बढ़ता हूँ। अगला प्रश्न आप नोट कर लेना, भले ही मैंने इस प्रश्न की बात करी लेकिन यह प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट।
इससे रिलेटेड इससे रिलेटेड इस तरह का, इस पैटर्न का आप ऐसे प्रश्नों पर खूब ध्यान लगाइएगा, आपको ज़रूर ऐसे प्रश्न और इसकी प्रक्रिया नज़र आएगी परीक्षा में। हमारे सामने एक दिया है नंबर की forty nine zero nine six का वर्गमूल चौंसठ है, इसका वर्गमूल दिया है चौंसठ। बाकी मेरे पास पद दिए हैं, देखो चालीस दशमलव नौ छः point four nine four nine four zero nine six point double zero four nine four zero nine six plus point four nine zero four zero nine six का मान आपसे पूछा गया है। आपको वर्गमूल करते समय जब दशमलव के नंबर नजर आए तो बहुत घबराने की जरूरत नहीं है। कुछ बातें आपको कंफर्म होनी चाहिए कि अगर हम वर्ग मूल कर रहे हैं दशमलव का, तो दशमलव के स्थान हमेशा सम स्थानों पर होंगे, दो स्थान पर, चार स्थान पर, छः पर, आठ पर, दस पर। और आपको वर्गमूल करने के बाद दशमलव का अंक निर्धारित करने के लिए उन स्थानों को दो से भाग दे देना होगा, बस निश्चित हो जाएगा। जैसे मान लीजिए आपको चार हज़ार छियानवे का वर्गमूल इसने चौंसठ बताया है, आप प्रत्येक पद को देखो तो सब में चार हज़ार छियानवे ही लिखा गया है, लेकिन दशमलव का अंक निर्धारित कर करके उनको डिफरेंट बना दिया गया। मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं कहूंगा भैया आपका भी वर्गमूल क्या है, चौंसठ ही है। इनको बोलूंगा भैया आपका भी वर्गमूल चौंसठ है, इनका भी चौंसठ, इनका भी चौंसठ है। बस दशमलव का अंक निर्धारित कैसे करूंगा पता है? अगर इसमें दो अंक पर लगा है तो आपको एक अंक पे कहूंगा लगाओ, यहाँ पर अगर चार अंक पे लगा है तो मैं कहूंगा दो अंक पे लगाओ, तीन छह अंक पे लगा है तो मैं कहूंगा पॉइंट तीन छः चार, मतलब तीन अंक पे लगाओ, और अगर आठ अंक पे लगा है तो चार अंक पे दशमलव, और सबको दो जोड़ जोड़ दीजिए, उत्तर आपका ऑटोमेटिकली बन जाएगा। चार हुआ, छः चार दस, छः चार दस एक ग्यारह, छः चार दस एक ग्यारह और सात, seven point one one zero four, seven point one one zero four, C option is right solution. Seven point one one zero four C option right solution है चौबीसवें का। आप लोग प्लीज नोट करिए सभी लोग फटाफट। क्लियर है सभी, समझ गए? ये आगे बढ़ रहे हैं और 25 पर आ रहे हैं, प्लीज नोट करें, ये भी इंपॉर्टेंट है ना। इंपॉर्टेंट तो मैंने मैक्सिमम कह दिया कि इसमें है चौदह पंद्रह प्रश्न, और मैं इंपॉर्टेंट ही टिक करके आया था। तब ऐसा नहीं कि कोई मैं कॉम्बिनेशन लेके आया था, नहीं, मैं सिंपली इंपॉर्टेंट प्रश्नों को ही लेकर आया था। तो उस हिसाब से भी अगर देखा जाए तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. रूट में जैसे आपको ऐसे नंबर दिए जाएंगे या वर्बल आपसे बोला जाएगा कि आप इनका वर्गमूल बताओ क्या होता है, ठीक है। और इसमें तो तुलना, अब अगर इसको सोचा गया तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे परीक्षा में, कहते हैं कि 28 माइनस छः रूट तीन का वर्गमूल बताओ, और वर्गमूल पाठ्यक्रम का हिस्सा है। हम इसका वर्गमूल सोचेंगे कैसे, आपको मैं समझाता हूं, ध्यान से सुनिए। कभी भी अगर इस तरह का रहेगा तो बीच में अगर देखो ये दो फार्मूले हमेशा लगाएगा, एक तो ए प्लस बी का होल वर्ग और एक ए माइनस बी का। भाई पूर्ण वर्ग इन्हीं में से किसी का होगा। जब आप माइनस देखा करिए तो मान लीजिए इस पर चल रहा है, ठीक है, और प्लस देखा करिए बीच में तो मान लीजिए इसका हो रहा है। ये जो पहला पद होगा इनका हमेशा वह ए वर्ग प्लस बी वर्ग होगा, ये कंफर्म मान लीजिए ए वर्ग प्लस बी वर्ग।
और जो ए वाला पद होगा ना टू ए बी होगा। इसी को ब्रेक करना है आप, ऐसा ब्रेक करना है कि आपका काम हो जाए और ये जुड़ करके ए और बी ऐसे हो जाएं कि प्रोडक्ट होके इतना हो जाए और जुड़ करके अट्ठाईस हो जाए। अगर आप इसकी प्रक्रिया में सोचें तो हम दो से अगर अलग कर दें, इसको दो से अलग कर देते हैं तो दो दूना चार, और यहाँ पर मैं अगर कर देता हूँ इसको रूट थ्री, रूट थ्री, तो मैं लिखूंगा इसको, देखिए ध्यान से, अगर मैं इसको एक बार थोड़ा सा पैटर्न के हिसाब से लेके चलूँ तो मैं नियमतः आपको बता दूं क्या हो जाएगा चार और मतलब ए का मान, और यह हो जाएगा टू रूट थ्री। मतलब अगर आप इस पे माइनस लगा दें और इसका होल वर्ग कर दें तो ये कंफर्म हो गया। आप एक ध्यान से देखिएगा तो आपको सारी बातें क्लियर समझ में आएगी। यह हो जाएगा चार का वर्ग सोलह प्लस दो दूना चार तिया बारह, मतलब सोलह बारह क्या होता है अट्ठाईस। अर्थात यह कंफर्म है कि यह four minus two root three का होल वर्ग है, four minus two root three का होल वर्ग है, तो इसका निश्चित तौर पे वर्गमूल four minus two root three आ रहा है। अगर four minus root two root three इसका वर्गमूल है, लिख दीजिए four minus two root three, क्योंकि आप देख लो वर्ग करके चार चौके सोलह, दो दूना चार तिया बारह, अठारह, अट्ठाईस हो गया, बाकी माइनस टू ए बी के फॉर्म में लेके चले जाइए। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, इसको समझिएगा सभी लोग। आ, इसको हम देख रहे हैं कितना है, रूट थ्री ए है प्लस बी है, रूट थ्री ए है प्लस क्या है, बी है। थोड़ा सा कंपेयर कर दीजिए, ठीक है, हाँ कंपेयर करिए। कैसे कंपेयर किया जाएगा, जैसे आप देखो रूट थ्री के साइड में इसको कर लीजिए, तो हम इसको लिख सकते हैं minus two root three plus four बराबर root three A plus B, root three A plus B. अब इसको क्या लिखा जा सकता है, जैसे अगर हम इसको इसके साथ कंपेयर करें तो हम लिख सकते हैं ए का मान हो जाएगा रूट थ्री रूट थ्री से कैंसिल होकर माइनस टू, और बी का मान कितना हो जाएगा चार। इसने हमसे कहा था ए प्लस बी का मान बता दो, ए प्लस बी, ए का मान भैया कितना है माइनस टू और बी का मान है चार, चार में से दो घटेगा तो कितना आएगा दो। इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन यहाँ पर कितना है दो है। करेक्ट हल आप लोग नोट, यस, तो करेक्ट हल आपके सामने है जो कि दो है, प्लीज सभी लोग नोट कर लें। करेक्ट हल के रूप में आप लोग इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं। आशा करता हूं ये भी आपको समझ में आया होगा इस प्रक्रिया को आपने, ठीक है, हाँ यस ओके। तो ये हो गया पच्चीस नंबर और हम लास्ट अब स्थिति में हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से सात मिनट का और समय आपका है और आप इसको भी ध्यान लीजिए ध्यान से। बहुत जल्दी हम लोग इसको बाइंड अप कर रहे हैं, बस ईमानदारी से अब पांच प्रश्न मतलब इस ग्राफ को आप और तैयार कर लो। एक और इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ग्राफ के लिए आप थोड़ा सा फोकस हो जाइए। दिया क्या है, नीचे दिए गए ग्राफ का ध्यानपूर्वक अध्ययन कर लें। निश्चित तौर पर आप अगर समझेंगे सही से तो आप प्रश्न का उत्तर आराम से दे पाएंगे। भारत में बिस्किट का निर्यात है, पूरा उसको ग्राफ पे दिखाया गया है। मात्रा, निर्यात की मात्रा दिखाई गई है लाख टन में, निर्यात कीमत दिखाया गया है करोड़ रुपए में। वर्ष दिए गए हैं पंचानवे से लेकर निन्यानवे तक, और लाल और ब्लू कलर के ग्राफ का उपयोग किया गया है मात्रा और निर्यात को, मात्रा और कीमत को दिखाने के लिए। बस इसको ध्यान से और सुनिए, इसी पर आप एंड कर लेंगे। पढ़िए।
<laughs> ऐसा प्रश्न ही बनेगा, कंपेरेबल जो बनेगा। किस वर्ष प्रति टन बिस्किट की कीमत न्यूनतम थी? किस साल बिस्किट की कीमत न्यूनतम थी? कीमत कैसे निर्धारित होती है मुझे बताइए। किसी भी सामान की कीमत जो होती है वो डिपेंड करती है दो चीज़ों पर, एक तो मात्रा डिवाइडेड बाय रेट, यही होता है ना, कीमत यही बनती है ना। कीमत मतलब टोटल अमाउंट जो टोटल बनकर आ रहा है, मात्रा डिवाइडेड बाय रेट करना है आपको। हम लोग यहाँ पर भी वही चीज़ करेंगे, जैसे अगर हम मात्रा डिवाइडेड बाय रेट करेंगे, सॉरी रे, एक सेकेंड, रेट जो हमारे पास अमाउंट है, हम एक सेकेंड, आप पूरी बात को सुनिएगा। हमसे पूछा कि किस वर्ष प्रति टन बिस्किट की कीमत न्यूनतम थी, बिस्किट की कीमत क्या थी? हाँ चलिए समझने की कोशिश करिएगा। 25 वाला फिर से देख लूं एक बार, ओके, 25 वाला देख लिया जाता है, पहले इसको समझिए एक बार अच्छे से। हाँ मैंने कहा कि अब जैसे अगर आपको कीमत निर्धारित करनी है तो ये हमारे पास क्या है, देखिए एक कीमत है, कीमत को आप मात्रा से डिवाइड करते चले। टोटल अमाउंट जैसे होता नहीं कि रेट कैसे निकलता है, रेट, रेट मतलब जैसे मान लीजिए हमने कहा कि हम पाँच सौ रुपये का कोई सामान खरीद कर लाए हैं, पाँच सौ रुपये का जो सामान खरीद के लाए हैं, प्रत्येक सामान का दाम अगर पचास रुपये है, रेट कैसे पता चला, पाँच सौ बटा पचास किया। वही चीज यहाँ पर भी होगा, रेट पता करने के लिए हम लिखेंगे मात्रा बटा क्या लिखेंगे बताइए, कीमत, मात्रा बटा कीमत। तो आपको भी यहाँ पर सॉरी कीमत बटा मात्रा लिखना होगा, कीमत बटा मात्रा, कीमत बटा मात्रा। तो आपको भी इस प्रश्न में यही करना है। जैसे अगर आप कीमत देखिए वन एक सौ पचास बटा आप सौ करेंगे तो वन पॉइंट फाइव होगा। ऐसे अगर एक सौ पचास बटा आप पचहत्तर करेंगे तो आपका दो होगा, एक सौ एक दशमलव पाँच होगा, दो होगा। तीन सौ तीस को अगर हम डेढ़ सौ से डिवाइड करेंगे तो पंद्रह दूना तीस, टू पॉइंट समथिंग होगा। चार सौ को अगर हम सोलह से डिवाइड करेंगे, सोलह दूना बत्तीस, टू पॉइंट समथिंग होगा। इससे डिवाइड करेंगे टू पॉइंट फाइव होगा। सबसे मिनिमम कीमत कब थी बताएं? सबसे मिनिमम कीमत उन्नीस सौ पंचानवे में, वन पॉइंट फाइव, सबसे मिनिमम कीमत उन्नीस सौ पंचानवे। कैसे निर्धारित किया? मैंने बताया कि टोटल जो अमाउंट होता है उस अमाउंट को आप किससे डिवाइड कर दीजिए, टोटल अमाउंट को रेट से डिवाइड कर दीजिए, आपको कंफर्म हो जाएगा। दो चीज़ें होती हैं कि आपने टोटल पैसे कितने खर्च किए हैं और सामान कितने खरीदे हैं। जैसे मान लो हमने पाँच सौ रुपये पेमेंट किया है और पच्चीस सामान खरीदा, तो प्रत्येक सामान का भाव क्या रहा होगा, पाँच सौ बटा पच्चीस होगा। दूसरी भी स्थिति हो सकती है कि अगर आपको रेट पता होता है टोटल कीमत, तो आप मात्रा भी निकाल सकते हैं। तो कीमत हमने देखा सबसे मिनिमम हमारे सामने उन्नीस सौ पंचानवे। दूसरा प्रश्न देखिएगा, वर्ष सत्तानवे एवं अट्ठानवे, वर्ष सत्तानवे एवं अट्ठानवे की अगर हम बात करें तो निर्यात मात्रा में हुई वृद्धि आसन्नतः कितना थी? सत्तानवे से अट्ठानवे और भी निर्यात।
निर्यात मात्रा लाख टन में दिया गया है। तो ये देखिए 150 से अट्ठानवे में कहाँ पहुँच रहे हैं हम लोग? यहाँ पर हम लोग पहुँच रहे हैं 160 में। देखिए ध्यान से, यही इसने बोला है, इसने कहा कि सत्तानवे एवं अट्ठानवे में निर्यात मात्रा में हुई वृद्धि आसन्नतः कितना था। 150 से अगर 160 हुआ है तो आप खुद ही अंतर देख लीजिएगा, 10 लाख टन का अंतर। यहाँ पर प्रतिशत में तो बोला नहीं है, डायरेक्ट बोला है कि 10 लाख टन, मतलब अगर 150 यहाँ पर निर्यात था, 160 यहाँ पर था, तो 10 लाख का यहाँ पर डिफरेंस है जो डी ऑप्शन में आपके सामने अवेलेबल। कंफर्म हुआ कि नहीं? क्लियर है? आगे बढ़िए। उन्नीस सौ पंचानवे से निन्यानवे, ध्यान से देखिएगा, हम पंचानवे से बात किसकी कर रहे हैं? निन्यानवे की। निर्यात मूल्य में हुई वृद्धि प्रतिशत, अभी यहाँ पे निर्यात मूल्य में प्रतिशत वृद्धि की बात कर रहा है, कितने परसेंट की वृद्धि हो गई ये आपको कंफर्म करना है, ये बताना है। पंचानवे से निन्यानवे पहुँच गए हैं और निर्यात की बात हम लोग करेंगे, तो निर्यात में अगर चेक करिए तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हो गई है ये आप लोग थोड़ा सा फोकस करके बता दीजिए, अभी कंफर्म हो जाएगा। जैसे यहाँ पर निर्यात कितना है 150, यहाँ पर कितना है 500। तो वृद्धि की बात अगर किया जाए, शून्य खत्म कर दें, पाँच तिया पंद्रह होता है, पाँच दहम में पचास होता है, तीन से दस है, कितने का बढ़ा है सात गुणे सौ बटा आप तीन कर दो तो सात सौ बटा तीन हो गया, ठीक है, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत, तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन परसेंट जो कि बी ऑप्शन में दिया। कंफर्म है कि नहीं है? कहाँ है सब, किस दुनिया में? कुछ क्लियर पल्ले पड़ रहा है? अट्ठाईस नंबर आपने देखा, इसने पूछा था पंचानवे से निन्यानवे में निर्यात मूल्य में हुई वृद्धि प्रतिशत आसन्नतः कितनी थी। 150 से अगर 500 था, 150 से 500 में कितनी वृद्धि नजर आ रही है? डायरेक्ट भी कर सकते थे, ऐसे भी सोचिए, 50 तिया होता है, 50 दहम में होता है, तीन से 10 होने का मतलब सात की वृद्धि हो भी तीन पर, दो सौ तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत के आसपास अमाउंट आपको बनकर सामने आएगा। यस, आगे बढ़िए। अगला प्रश्न, अभी 25 नंबर कुछ लोगों ने हमसे डिमांड की, 25 नंबर को मैं एक बार फिर से ओपन करूँगा लास्ट में। सभी वर्षों में बिस्किट की मात्रा का औसत ज्ञात कीजिए। सभी वर्षों में बिस्किट की मात्रा का औसत ज्ञात करें। मात्रा का औसत निकालना है, बड़े आसानी से हम मात्रा का औसत निकालेंगे। 100, देखिए 75, 150, 160, 200, सबको जोड़ डालिए। आइए जोड़ करके बताइए। 25 नंबर अभी निश्चित रहिए, मैं थोड़ी देर बाद 25 के पास जैसे लास्ट हो जाएगा इसके बाद मैं 25 पर आकर के 25 कंफर्म करके जाऊँगा, निश्चित तौर पे मान के चलिए। जोड़िए सब लोग, 100, 200, 300, 2, 500, ये हो गया 500। और फिर जोड़िए 70, 50, 120, 180, 185 हो जाए, बट मतलब टोटल जोड़िए तो 685 हो गया। बटा कितना करेंगे, पाँच से, पाँच एक के पाँच होता है, पाँच तिया पंद्रह।
छः सौ पचासी है ना? छः सौ पचासी। पाँच एक के पाँच और एक आठ, पाँच या पंद्रह, पाँच सते पैंतीस। एक सौ सैंतीस लाख टन, बी ऑप्शन। एक सौ सैंतीस लाख टन राइट सोल्यूशन आपका बन जाएगा। ठीक है, सभी वर्षों में बिस्किट की मात्रा का औसत बताना। उनतीस हो गया। तीस नंबर, पंचानवे से छियानवे में बेचे गए बिस्कुटों बिस्किटों बोलिए, बिस्कुटों लिखा है। <laughs> पंचानवे से छियानवे में बेचे गए बिस्किटों की मात्रा में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? पंचानवे से छियानवे, और हम लोग यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं, बिस्कुटों की मात्रा में, मात्रा यहाँ पर सौ है और छियानवे कमी हुई है, सौ से पचहत्तर हुई है, पच्चीस चौके सौ होता है, पच्चीस यहाँ पचहत्तर होता है, चार से तीन होने का मतलब एक गुणे सौ बटा चार कर दीजिए, चार से भाग करिएगा पच्चीस परसेंट की। ऑप्शन। लास्ट मैं एक बार पच्चीस पर फिर चलता हूँ, इतना तो आपने कंफर्म कर लिया। पच्चीस नंबर को लेके थोड़ा सा डाउट मन में सबके है, एक बार कंफर्म कर लिया जाए। क्या है मेरे में जो उत्तर आया है, यहाँ पे जो वर्गमूल आया था हमारा वो था four minus two root three, इसका थोड़ा वर्ग करिए तो चार चौके सोलह प्लस दो दूना चार तिया बारह माइनस दो दूना चार चौके कितना हो जाएगा, अगर सोचिए तो यहाँ पर टू दो दूना चार चौके सोलह, सोलह रूट थ्री होना चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि ये यहाँ पर आपका ये रिटर्न गलत था यार, यहाँ पे सोलह होता तो सही था, वो गलत लिखा था इसका। चलिए, और टाइपिंग मिस्टेक था, टाइपिंग मिस्टेक आप सही कर लीजिएगा। दो दूना चार, वो रिटर्न ऐसे कभी कभी हो जाता है, आप जानते हैं इस बात को। वो एक जैसे छः लिखना चाहिए था लेकिन लिख दिया गया था छः, ठीक है, इस वजह से वो गलत हुआ था। बाकी पैटर्न वही था, मैंने भी उसी हिसाब से अपने आप को सेट कर लिया कि प्रश्न देखते ही कंफर्म हो गया। आई होप आपको समझ में भी आ गया होगा, किसी को प्रॉब्लम नहीं हुई होगी।